Hello students, good evening to all of you. आप सभी का the bio and junctions पर मैं आमिर सिद्दीकी हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। कैसे हैं दोस्त आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की पढ़ाई लिखाई का कार्य बेहतर तरीके से चल रहा होगा। किसी तरीके की समस्या का सामना नहीं करना पड़ रहा होगा। आप सभी लोगों का रिवीजन का कार्य भी बेहतर तरीके से चल रहा होगा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, आज संडे है और हम सभी लोग संडे को एक स्पेशल क्लास करते हैं जो हमारे पेड क्लास से संबंधित होती है। हमने अपने नए बैच को लास्ट फ्राइडे को लॉन्च किया है, जिसकी क्लासेस हमारी कंटिन्यू चल रही हैं। उस क्लास में हम लोग इवनिंग के समय प्रोटोजोआ और GENETICS के टॉपिक को पढ़ रहे हैं। तो पिछले पाँच से सात दिनों में हम लोगों ने प्रोटोजोआ से और GENETICS के टॉपिक से जो कुछ अध्ययन किया है उसका आज हम लोग एनालिसिस करेंगे। जो हमारी एनालिसिस होगी वो क्वेश्चन बेस पर होगी कि आपके TGT और PGT में किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहीं से आपको अपने कॉन्फिडेंस को मेंटेन करना होगा कि आपने, हमने आपसे कहा था पेड बैच की क्लास में आपको अनाउंस किया था कि आप सभी लोग बेहतरीन तरीके से प्रोटोजोआ का रिवीजन कर लीजिएगा, बेहतरीन तरीके से GENETICS का रिवीजन कर लीजिएगा। मुझे पूरा यकीन है, पूरा भरोसा है कि आप सभी लोगों ने रिवीजन का कार्य बेहतरीन तरीके से कर लिया होगा। आपके रिवीजन को, के कार्य को देखते हुए हम सभी लोग शुरू करते हैं आज अपनी क्लास को और एक एनालिसिस देखते हैं कि प्रोटोजोआ के बारे में आपने कितना अच्छा पढ़ा है और GENETICS के बारे में कितना अच्छा पढ़ा है। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग तैयार होंगे अपने इस सेशन के लिए। दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट बात, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम अपने टाइम टेबल के शेड्यूल में, अपने टाइम टेबल के शेड्यूल में आपको अक्सर बताते हैं और आज भी बता रहे हैं कि आप सभी लोग जानते हैं कि मंडे से हमारे बैच की शुरुआत हुई है और मंडे से जिस बैच की शुरुआत हुई है उसे हम लोग एग्जाम ओरिएंटेड बैच कहते हैं। एग्जाम ओरिएंटेड बैच के नाम से जानते हैं और इस एग्जाम ओरिएंटेड बैच में लगातार आपको चार क्लासेस मिल रही हैं। एक क्लास साढ़े नौ बजे, ये आपकी लोअर बॉटनी की होती है। दूसरी क्लास आपको मिलती है ग्यारह बज के दस मिनट पर, ये क्लास आपकी प्लांट फिजियोलॉजी की होती है। तीसरी क्लास मिलती है आपको साढ़े पांच बजे और ये क्लास होती है नॉन कॉर्डेट की। चौथी क्लास आपको मिलती है सात बज के बीस मिनट पर और आपकी ये क्लास होती है GENETICS की। जैसा कि आप जानते हैं आपके बैच में रेगुलर लगातार ये क्लासेस चल रही हैं।
और सारी क्लासेस लाइव होती हैं, सारी क्लासेस लाइव होती हैं, इसमें कोई रिकॉर्डेड वीडियो नहीं दी जाती हैं, सभी की क्लास लाइव होती है। आपके दिमाग में एक डाउट आता है कि हम सर वर्किंग हैं, अगर आप वर्किंग हैं दोस्त, वर्किंग हैं, नो प्रॉब्लम। आप ये मिस बिल्कुल मत सोचिएगा कि अगर आपकी ये क्लास मिस हो जाती है, ये क्लास मिस हो जाती है, कोई बात नहीं। जब आप एडमिशन का प्रोसेस पूरा कर लेंगे तो हमारी क्लासेस ऐप पर चलती हैं और ऐप पर सारी वीडियोस, ऑल वीडियोस ऐप पर रहती हैं और आप सभी लोग इन वीडियोस को ऐप से देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप जो वर्किंग हैं या जो शादीशुदा लोग हैं, किसी कारणवश अगर लाइव क्लास को नहीं ले पाते तो उनको जब समय मिलता है अपनी फैमिली को, अपनी जॉब को बेहतर बनाते हुए आप सभी लोग उस क्लास को, जितनी क्लास आपकी मान लीजिए मॉर्निंग में आपने लाइव नहीं लिया तो आपको जब समय मिलता है तो आपको कंप्लीट कर लेना है। और सबसे अच्छी बात है कि सेम डे कंप्लीट करिएगा, क्योंकि Aamir Sir आपको छुट्टी कभी नहीं देते हैं। Aamir Sir की क्लासेस लगातार और रेगुलर चलती हैं, इसलिए आप सभी लोग ध्यान रखेंगे कि आपकी क्लासेस ये चल रही हैं। हमने पूरा शेड्यूल बना दिया है और मेरा पूरा टारगेट है कि हम आपकी इस तरीके से जब चार क्लासेस होंगी तो आप खुद समझदार हैं और जानते हैं कि एक महीने में ये चारों टॉपिक समाप्त हो जाएंगे, तो चार क्लासेस फिर दूसरी शुरू होंगी, फिर दो महीने में आठ टॉपिक कंप्लीट, फिर तीसरे महीने में तीसरे चार टॉपिक शुरू होंगे। और मैं उम्मीद करता हूं कि इन तीन महीनों में आप लगभग 80 से 85% अपने सिलेबस को कवर कर चुकेंगे। तब तक आपकी डेट अनाउंस हो चुकी होगी और हम सभी लोग उस डेट के आधार पर काम करेंगे और अपनी बेहतर तरीके से रणनीति के आधार पर काम करते रहेंगे। और रिवीजन का कार्य जिस तरह से आप लोगों का चल रहा है, वो रिवीजन का कार्य लगातार चलते रहना चाहिए, क्योंकि उसी से पता चलेगा आपकी चीजें कितनी बेहतर हो सकती हैं। आइए शुरू करते हैं। ये बैच एग्जाम ओरिएंटेड बैच है। ये बैच कब से शुरू हुआ है? लास्ट फ्राइडे। ये बैच लास्ट फ्राइडे से शुरू हुआ है। और जो लोग अदर स्टेट के लोग हैं, जैसे उत्तराखंड से बैच में जुड़े हैं, जो लोग राजस्थान से बैच में जुड़े हैं, जो लोग झारखंड से बैच में जुड़े हैं, जो लोग बिहार से बैच में जुड़े हैं, हिमाचल प्रदेश से बैच में जुड़े हैं, वो बिल्कुल ये मत घबराएंगे कि क्या सर ये सौ दिन में कोर्स खत्म हो जाएगा तो आप नहीं पढ़ाएंगे। <clears throat> दोस्तों, आपका एडमिशन एक साल के लिए हुआ है, आप बिल्कुल परेशान नहीं होंगे, आप एप्लीकेशन से जुड़े रहेंगे, हम प्रैक्टिस कराते रहेंगे और आप अपना एग्जाम बेहतर करते रहेंगे। तो आप एक साल नहीं, अपने एग्जाम तक जुड़े हैं, बेहतर तरीके से एग्जाम दीजिए। आइए शुरू करते हैं। हम सभी लोग रिवीजन का कार्य सभी लोगों ने किया। जो लोग अभी तक बैच से नहीं जुड़े हैं, किसी कारण बस नहीं जुड़ पाए हैं, वो सभी लोग बैच से जुड़ने के लिए 8756703588 पर ज्वाइन TGT, PGT या LT BIOLOGY लिखकर भेजें और अपनी क्लासेस कल से कंटिन्यू करें। ये हमारा मास्टरमाइंड प्लान है, मास्टर प्लान है आपके लिए। सौ दिनों का मास्टर प्लान था, जिसमें से आपके लगभग छह से सात दिन खत्म हो गए हैं।
92 डेज बचे हैं। आप सभी लोग बेहतर तरीके से मेहनत करें और अपने सिलेक्शन को आसान बनाएं। जितना बेहतर आपका सिलेक्शन होगा उतनी चीजें आपकी जिंदगी में आसान होंगी। तो उम्मीद करते हैं कि एक बार आप सभी लोग थंब अप करके बताने की कोशिश करें कि क्या आप सभी लोगों का रिवीजन का कार्य हो गया है। हम सभी क्वेश्चन को शुरू करें। एक बार बताने की कोशिश करें, आप सभी लोगों ने रिवीजन का कार्य कर लिया था। आइए हम क्वेश्चन की श्रृंखला को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, और उम्मीद करता हूं कि सभी लोग बेहतरीन आंसर करेंगे। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, काला आजार फैलता है। सभी लोग बताने की कोशिश करेंगे कि ये काला आजार किससे फैलता है? फ्लीबोटोमस से फैलता है या ग्लोसिना से फैलता है या फिर जू द्वारा फैलता है या फिर एडीज द्वारा फैलता है। सभी लोग बताने की कोशिश करें कि ये किससे फैलता है। काला आजार, ये काला आजार बीमारी किससे फैलती है? सभी लोग बताने की कोशिश करेंगे बेहतर तरीके से, और मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग जानते हैं कि काला आजार सर लिस्मानिया डोनोवेनाई फैलाता है। कौन फैलाता है? लिस्मानिया डोनोवेनाई फैलाता है। कौन फैलाता है? लिस्मानिया डोनोवेनाई फैलाता है। हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग जानते हैं लिस्मानिया डोनोवेनाई फैलाता है। लेकिन इसमें जो वेक्टर यूज होता है, हम ये भी जानते हैं कि आप सभी लोगों को पता है कि वेक्टर इसमें सैंड फ्लाई होता है। कौन होता है? सैंड फ्लाई होता है। लिस्मानिया से हमने बताया था, याद रखना, लिस्मानिया से सैंड फ्लाई होता है। कौन होता है? सैंड फ्लाई होता है। और सैंड फ्लाई का नाम फ्लीबोटोमस होता है, फ्लीबोटोमस होता है। और हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा सैंड फ्लाई या फ्लीबोटोमस। बहुत अच्छे, याद रखिएगा, जब कभी कंफ्यूजन हो जिंदगी में, जब कभी जिंदगी में कंफ्यूजन हो कि लिस्मानिया किससे होता है, सैंड फ्लाई से या सीसी फ्लाई से, तो याद रखना जो सीसी फ्लाई है इसका नाम किससे शुरू होता है? इसका नाम टी से शुरू होता है। इसी को टिक टिक फ्लाई भी कहते हैं। ये जो सीसी फ्लाई है इसी को जीजी फ्लाई भी कहते हैं, इसी को जीजी फ्लाई भी कहते हैं। हमने बैच में आपको पढ़ाया है। जब नाम हो सीसी फ्लाई का टी से शुरू हो तो समझ जाना ये ट्रिपैनोसोमा है। कौन है? ट्रिपैनोसोमा है, मतलब ये स्लीपिंग सिकनेस फैलाता है। तो कभी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए आप सभी लोगों का, और उम्मीद करते हैं सभी का आंसर आ रहा होगा फ्लीबोटस। दूसरा क्वेश्चन, काला आजार निम्न के द्वारा प्रसारित होता है। ये क्वेश्चन कई बार आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए इस क्वेश्चन पर सभी लोग धैर्य बना के रखें। काला आजार निम्न के द्वारा प्रसारित होता है, tsetse fly, dragon fly, sand fly, fruit fly. उम्मीद करते हैं सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा sand fly is the right answer. जी बहुत अच्छे, वेरी गुड। लगभग सभी लोगों का आंसर बिल्कुल बेहतरीन तरीके से चल रहा है। Sand fly is the right answer. और उम्मीद करते हैं कि आप में से सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट है कि सर इसका सही आंसर हो जाएगा sand fly is the right answer. Next question पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री आपकी स्क्रीन पर। सैंड फ्लाई किस रोगाणु को फैलाती है? Sand fly transmits the pathogen of. Sand fly किसको फैलाती है? सैंड फ्लाई इसमें से कौन सी बीमारी फैलाती है? काला आजार, टाइफाइड, स्लीपिंग सिकनेस या मलेरिया? उम्मीद करता हूं सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा kala azar is the right answer. उम्मीद करता हूं सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा kala azar is the right answer. Ji very good, excellent. Next question, question number four आपकी स्क्रीन पर। ये काफी अच्छा क्वेश्चन है, बताने की कोशिश करिएगा। ये क्वेश्चन कई तरीके से पूछा जाता है आपके एग्जामिनेशन में। आज तक TGT में जिस तरीके से ये पूछा गया है उन सारे तरीकों को हम आपके सामने प्रोसीड कर रहे हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सभी टाइप्स ऑफ क्वेश्चन से रूबरू हों और अपने कॉन्फिडेंस लेवल को मेंटेन करें कि जब ये इतनी बार क्वेश्चन पूछा गया है तो इसका मतलब ट्रिपैनोसोमा पूछा जा सकता है, इसका मतलब जिंजीवैलिस पूछा जा सकता है, इसका मतलब आप सभी को याद रखना है कि ये सारे क्वेश्चन आ सकते हैं। तो इसका भी सही आंसर सब लोगों के पास आ रहा होगा। यहां से पता चला ओरिएंटल सॉर डिजीज। अगर कभी आपसे पूछे ओरिएंटल सॉर किससे होता है, कौन इसको वेक्टर की तरह काम करता है, किसके द्वारा फैलता है, तो आपका आंसर आएगा sand fly is the right answer. पांचवा नंबर क्वेश्चन, लिस्मानिया डोनोवेनाई से कौन सा रोग होता है? लिस्मानिया डोनोवेनाई से कौन सा रोग होता है? उम्मीद करता हूं सभी लोगों का आंसर आएगा लिस्मानिया डोनोवेनाई से कौन सा रोग होता है, तो आप सभी का आंसर आ रहा होगा सर लिस्मानिया डोनोवेनाई से एक ही बीमारी होती है, काला आजार। कौन सी होती है? Kala azar is the right answer. Leishmania donovani से कौन सी डिजीज होती है, तो आप सभी लोग बताएंगे sir kala azar is the right answer. और उम्मीद करते हैं कि सभी लोगों का यहां तक का क्वेश्चन करेक्ट। काला आजार बीमारी का वाहक कौन होता है? काला आजार बीमारी का वाहक कौन होता है? ग्लोसिना, फ्लीबो, फ्लीबोटोमस या पेडिकुलस या एडीज? तो आप सबका आंसर आ रहा होगा Phlebotomus is the right answer. और उम्मीद करता हूं कि सभी के आंसर बिल्कुल क्लियर हैं। एक बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछता है कि लाल रुधिर कणिकाओं में सु-, सुफनर के बिंदु दिखाई देते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम ओरिएंटेड है और अक्सर आपके एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा गया है। और आप सभी लोगों को बताना है कि सुफनर डॉट किस बीमारी में दिखाई देते हैं। और मुझे पूरी तरीके से उम्मीद है कि आप सभी लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा कि सुफनर डॉट्स किसमें दिखाई देते हैं। सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी का बिल्कुल सही आंसर आएगा कि ये सुफनर डॉट्स किस बीमारी में दिखाई देते हैं। टेल मी फास्ट, सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा। एक क्वेश्चन आपसे जरूर पूछा जाता है सुफनर डॉट से, मुरर डॉट से, और हम आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं। सुफनर डॉट्स आपको पता है, जब जो है मलेरिया का जब मलेरिया का पैरासाइट जो प्लाज्मोडियम वाइवैक्स होता है, और ये प्लाज्मोडियम वाइवैक्स कहां पहुंचता है, आरबीसी में पहुंचता है, तो वो आरबीसी को खाना शुरू करता है। जब ये मीरोजॉइड्स के फॉर्म में आरबीसी में पहुंचता है तो वो आरबीसी को खाना शुरू करता है, और जब आरबीसी को खाना शुरू करता है तो आरबीसी जो हमारी होती है वो सुफनर डॉट, मतलब हल्के ऑरेंज कलर के डॉट बन जाते हैं, उसे सुफनर डॉट कहते हैं। इसका मतलब आप ये बता सकते हैं कि सुफनर डॉट किस बीमारी में दिखाई देता है, तो सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा मलेरिया में दिखाई देता है। किसमें दिखाई देता है? मलेरिया में दिखाई देता है। और हमें पूरी तरीके से उम्मीद है कि आप सभी का आंसर आ रहा होगा मलेरिया में। और एक अच्छी बात है, यहीं से आप अपना कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लीजिए कि कभी आपसे चाहे सुफनर डॉट के बारे में पूछे, चाहे आपसे माउरस डॉट के बारे में पूछे, देखिएगा, चाहे आपसे सुफनर डॉट के बारे में पूछे, चाहे आपसे सुफनर डॉट्स के बारे में पूछे, चाहे आपसे पूछे माउरर डॉट्स के बारे में, माउरर डॉट्स के बारे में पूछे, ये दोनों आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। माउरर डॉट्स के बारे में पूछे या सुफनर डॉट्स के बारे में पूछे, माउरर डॉट्स के बारे में पूछे या सुफनर डॉट के बारे में पूछे, या फिर आपसे पूछे जीमैन डॉट्स के बारे में, जीमैन, जी मैन डॉट्स के बारे में पूछे, चाहे आपसे तीनों में से कोई डॉट्स अपने बॉक्स में बना लीजिएगा। अगर आपसे पूछे सुफनर डॉट या आपसे पूछे मलेरिया ये म्यूरर डॉट्स या आपसे पूछे जीमैन डॉट्स, ये तीनों डॉट्स आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तीनों डॉट्स को आप नोट कर लें, सफनर डॉट्स या फिर आप नोट कर लें कि माउरर डॉट्स या जीमैन डॉट्स, ये तीनों डॉट्स आप इंपॉर्टेंट हैं और तीनों डॉट्स को नोट कर लें। और ये तीनों मलेरिया के डिजीज में देखने को मिलते हैं। मलेरिया में तीनों देखने को मिलते हैं। मलेरिया के आरबीसी, मलेरिया के आरबीसी में ये आपको तीनों देखने को मिलते हैं। मलेरिया के आरबीसी में जब इसका पैरासाइट इंटर करता है तो ये आपको तीन डॉट देखने को मिलते हैं। कभी आपसे पूछता है कि सिफनर डॉट्स प्लाज्मोडियम की कौन सी स्पीसीज फैलाती है, माउरर डॉट्स कौन सी स्पीसीज फैलाती है, जीमैन डॉट्स कौन सी स्पीसीज फैलाती है। तो दोस्तों याद रखना, पूछ रहा है सुफनर डॉट्स कौन सी फैलाती है। सुफनर मतलब तो आप बताएंगे सर प्लाज्मोडियम वाइवैक्स। ये जो प्लाज्मोडियम वाइवैक्स है सर, वाइवैक्स में एक्स आता है, तो याद रखना ये सुफनर डॉट्स कौन फैलाता है, सुफनर डॉट्स यही फैलाता है। कैसे याद रखेंगे, सुफनर डॉट्स किससे संबंधित है, वाइवॉक्स से, वाइवैक्स से संबंधित है।
दूसरा है आपके सामने माउरर डॉट्स, माउरर में एम आता है तो एक स्पीसीज होती है प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम। क्या होती है? प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम। लास्ट में क्या आता है? एम आता है। तो इस मलेरिया में क्या होता है? इस मलेरिया में जो है ये म्यूरर डॉट्स फैलाता है। ये आरबीसी को इस तरह से खाता है कि आरबीसी का डॉट्स म्यूरर डॉट्स कहलाता है। कौन? फाल्सीपेरम। कैसे याद रखेंगे? एम आता है तो ये म्यूरर डॉट फैलाता है, इससे म्यूरर डॉट्स बनते हैं। यहां पे याद रखेंगे एक्स आता है तो एक्स से याद रखेंगे सुफनर डॉट्स बनता है। ये जी मैन है, जी मैन में कोई ऐसी ट्रिक नहीं है, इसलिए आप लोग याद रखेंगे कि सर जी मैन जो है ये प्लाज्मोडियम की एक मलेरिया स्पीसीज होती है या प्लाज्मोडियम मलेरिया स्पीसीज होती है। ये जो डॉट्स ये जो बनाती है उसे हम लोग कहते हैं जी मैन डॉट्स। उम्मीद करते हैं दो डॉट्स आप कभी नहीं भूलेंगे। कभी भी आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि म्यूरर डॉट्स कौन बनाता है, फाल्सीपेरम के लास्ट में एम आता है। शफनर डॉट्स कौन बनाता है, वाइवैक्स के लास्ट में एक्स आता है। तीसरा डॉट्स पूछा जाए जीमैन डॉट्स कौन बनाता है, आपका आंसर आएगा जीमैन डॉट्स बनाता है मलेरिया या प्लाज्मोडियम मलेरी स्पीसीज होती है, ये ये डॉट्स का फॉर्मेशन करती है। जो मलेरिया बीमारी होती है वो तीन टाइप की होती है और उन तीनों टाइप्स के बारे में अभी जैसे ही क्वेश्चन आएगा हम आपसे डिस्कस करेंगे कि मलेरिया की कौन-कौन सी बीमारियां होती हैं। डोंट वरी, अभी उम्मीद करते हैं सभी लोगों को यहां तक की बातें क्लियर हो गई होंगी। एक बार थंब अप करके इशारा करें और बताने की कोशिश करें क्लियर टू ऑल और नॉट. और जो लोग क्लास में लेट से जुड़े हैं सभी लोग लाइक की बटन को प्रेस करें और अपने लाइव और लाइक को इक्वल करें। जी, प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम एम आता है तो कौन सा डॉट्स हो जाएगा? प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम में एम आता है तो कौन सा डॉट्स हो जाएगा? म्यूरर डॉट हो जाएगा। वाइवैक्स में एक्स आता है तो कौन सा डॉट हो जाएगा? शफनर डॉट्स हो जाएगा। और आपका मलेरी में कोई ट्रिक नहीं है, जीमैन डॉट्स आप याद रखेंगे। और उम्मीद करता हूं कि सभी लोग अच्छे होंगे, साकुशल होंगे। और सभी लोग जो लोग क्लास में देर से जुड़े हैं लाइक की बटन को प्रेस करें और अपने लाइव और लाइक को इक्वल करें। न्यूटन्स का थर्ड लॉ या एटीपी का डोनेशन आप कभी नहीं भूलना चाहिए। एक बायोलॉजी के टीचर को लगातार आपको एटीपी प्रोवाइड करते रहना चाहिए और अपनी चीजों को बेहतर तरीके से, जो क्वेश्चन में आपको नया लगे, वैसे मुझे नहीं लगता कि आपको कुछ नया लगा होगा, आपको ये सब आता है, I know very well. बस हम केवल आपको क्या कर सकते हैं, बस हम केवल आपको एक चैलेंज के तहत आगे बढ़ा सकते हैं धीरे-धीरे कदम से, और आप बेहतर कर सकते हैं। ये आपको भी पता है, ये हमें भी पता है। जी डन, ओके शिव प्रसाद जी, अश्वी सैनी जी, आइए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सफनर डार्ट्स का मामला क्लियर। प्रोटोजोआ का एक वर्ग कौन सा है? प्रोटोजोआ का एक वर्ग जिसमें केवल आंतरिक परजीवी सम्मिलित हैं। प्रोटोजोआ का वो कौन सा वर्ग है? A class of protozoa that contains only endoparasite. कौन सा है जिसमें केवल इंडोपैरासाइट होते हैं? और उम्मीद करता हूं कि आप सभी का बेहतरीन आंसर आएगा कि इंडोपैरासाइट सर केवल एक में देखने को मिलते हैं और उसका नाम है स्पोरोजोआ। क्या नाम है? स्पोरोजोआ। इसमें सारे क्या होते हैं? इसमें सभी इंडोपैरासाइट होते हैं। हमने क्लासिफिकेशन पढ़ा है और क्लासिफिकेशन जब हम लोगों ने पढ़ा है तो हम लोग जानते हैं कि प्रोटोजोआ को किस आधार पर क्लासिफाई किया गया था। आप लोग एक बार कमेंट करके बताइएगा प्रोटोजोआ को किस आधार पर क्लासिफाई किया गया था। केवल एक जो सबसे अच्छा आधार हो सकता है। प्रोटोजोआ को किस आधार पर क्लासिफाई किया गया था, उसका क्लासिफिकेशन किस आधार पर किया गया था, केवल एक जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर हो उस आंसर को दीजिएगा। किस आधार पर क्लासिफाई किया गया था, मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर चाहिए। जी जी, बहुत अच्छे, very good, very good, excellent. ये होता है रिवीजन, और ये रिवीजन जो होता है परफेक्ट बनाता है। केवल आपसे पूछा जाए, केवल एक बताइए जो सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट है, तो आपका आंसर आएगा लोकोमोटरी आर्गन। कोई ना माने दूसरा बताइए तो आप बताएंगे स्ट्रक्चर, या आप बताएंगे types of nucleus. Types of nucleus बताएंगे, स्ट्रक्चर नहीं, टाइप्स ऑफ न्यूक्लियस, मतलब न्यूक्लियस के आधार पर और इनके लोकोमोटरी के आधार पर इनको क्या किया गया था, क्लासिफिकेशन किया गया था। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों को यहां तक की बातें बेहतरीन तरीके से क्लियर। आइए दोस्तों आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, ये याद रखना, स्पोरोजोआ। अमीबा में पोषण कैसा होता है? न्यूट्रिशन ऑफ अमीबा इज। अब बताइए आपके TGT में ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, nutrition in amoeba is, amoeba में न्यूट्रिशन कैसा होता है? तो आप तो यहां तक रेडी हैं कि कैसा होता है, होलोफाइटिक, पैरासिटिक, होलोजोइक या सेप्रोबायोटिक। आप सबका आंसर आ रहा होगा sir holozoic is the right answer. हम आपसे पूछना चाहते हैं युगलिना में कैसा होता है? टेल मी फास्ट, युगलिना में कैसा होता है? बताने की कोशिश करिएगा युगलिना में कैसा होता है। और उम्मीद करता हूं कि आप में से सब लोगों का आंसर आएगा युगलिना में न्यूट्रिशन कैसा होता है, मोड ऑफ न्यूट्रिशन युगलिना में कैसा होता है। तो आप बताएंगे सर युगलिना में, युगलिना में बताइएगा जी, आंसर आ रहा है मिक्सोफाइटिक, बहुत अच्छे, वेरी गुड, एक्सीलेंट।
सभी लोगों का आंसर बेहतरीन आंसर है सर, मिक्सोफाइटिक होता है। बहुत अच्छे दोस्तों, गुड। और जब मिक्सोफाइटिक बोल ही दिया तो आप बताएंगे सर इसमें क्या होता है, होलोजोइक तो होता है, लेकिन ये सैप्रोफिटिक भी होते हैं, ये सैप्रोफिटिक भी होते हैं, ये प्लांट की तरह भी न्यूट्रिशन करते हैं, एनिमल की तरह भी न्यूट्रिशन करते हैं। यही इनका पिक्यूलियर कैरेक्टर होता है जो इनको कनेक्टिव लिंक बनाता है between plants and animals. Ten number question, malaria परजीवी के जीवन चक्र में, मलेरिया परजीवी के जीवन चक्र में साइजॉन्ट अवस्था पाई जाती है। मलेरिया परजीवी, schizont state in the life cycle of malarial parasites found in. Malaria के पैरासाइट कह रहे हैं साइजॉन्ट स्टेट किस अवस्था में पाई जाती है, कहां पाई जाती है? ब्लड ऑफ मैन में, एरिथ्रोसाइट्स ऑफ मैन में, स्टमक ऑफ एनाफिलीज मॉस्किटो में, या salivary glands of Anopheles mosquito में? बताने की कोशिश करिएगा। और मुझे पूरा उम्मीद है कि आप सभी लोगों का बेहतरीन आंसर हिट हो रहा होगा और टिक हो रहा होगा। क्या टिक हो रहा होगा? आप सभी ढूंढ रहे थे RBC of man, RBC of man कहां पाई जाती है? आरबीसी ऑफ मैन में पाई जाती है। और कहां पाई जाती है साइजेंट अवस्था? लीवर ऑफ मैन में पाई जाती है, लीवर ऑफ मैन में पाई जाती है। आप खोज रहे थे तो आपको दिखा एरिथ्रोसाइट्स, और आप सभी लोग समझदार हैं और फट से आंसर टिक किया एरिथ्रोसाइट्स, फट से आंसर टिक किया एरिथ्रोसाइट्स, और आप सभी का आंसर 100% करेक्ट है। Erythrocytes, erythrocytes is the right answer. जी उम्मीद करता हूं क्लियर। विनय मैनी जी सिग्नेट रिंग की बात करेंगे बाद में, अभी नहीं, सिग्नेट रिंग की बात करेंगे, डोंट वरी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। मलेरिया परजीवी के जीवन चक्र में साइजॉन्ट अवस्था पाई जाती है, तो आप सभी आंसर करेंगे मलेरिया परजीवी के जीवन चक्र में। आज आपको प्रोटोजोआ से आइडिया लग जाएगा कि क्वेश्चन क्या पूछे जाते हैं, क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, ये TGT और PGT BIOLOGY में। मलेरिया परजीवी के, के जीवन चक्र में साइजॉन्ट अवस्था होती है, तो आप सभी का आंसर आ रहा होगा मानव के रक्त रुधिराणु में, मतलब एरिथ्रोसाइट्स ऑफ मैन में ये अवस्था देखने को मिलती है। बिल्कुल सही, और उम्मीद करता हूं सभी लोगों का करेक्ट होगा। एंटअमीबा हिस्टोलिटिका की संक्रामक अवस्था कौन सी है? अच्छा क्वेश्चन, बताने की कोशिश करिएगा और उम्मीद करता हूं सभी लोगों का सही आंसर आएगा। उम्मीद करता हूं सभी लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा। बताइएगा दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा?
एंट अमीबा हिस्टोलिटिका की संक्रामक अवस्था कौन सी होती है? विच स्टेट, कौन सी infective stage of Entamoeba histolytica? Entamoeba histolytica की इन्फेक्टिव स्टेज कौन सी होती है? तो आप सभी लोग जानते हैं क्वाड्री न्यूक्लिएट पढ़ा था, उसी को टेट्रा न्यूक्लिएट सिस्ट कहते हैं। उसी को क्या कहते हैं? उसी को टेट्रा न्यूक्लिएट सिस्ट कहते हैं या उसी को क्वाड्री न्यूक्लिएट कहते हैं। तो उम्मीद करता हूं सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेचिस उत्पन्न करने वाला कारक कौन है? कॉजेटिव एजेंट ऑफ डिसेंट्री, इसमें से कौन है जो पेचिस उत्पन्न करता है? कॉजेटिव एजेंट ऑफ डिसेंट्री इसमें से कौन है? Entamoeba gingivalis, Entamoeba histolytica, Entamoeba buccalis या एंटअमीबा कोलाई। आप सभी का आंसर आ रहा होगा Entamoeba histolytica. Entamoeba histolytica is the right answer. और उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का बेहतरीन आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 आपकी स्क्रीन पर। एंटअमीबा हिस्टोलिटिका में होती है, एंटअमीबा हिस्टोलिटिका में होती है, Entamoeba histolytica has, Entamoeba histolytica has one contractile vacuole, two contractile vacuole, three contractile vacuole, contractile vacuole absent. और उम्मीद करता हूं आप में से ज्यादातर लोगों का आंसर नहीं, सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल एब्सेंट। और सुनीता मौर्य जी कैसे गलत हो गया, इट इज नॉट गुड जी। लगभग सभी लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है, गुड, वेरी गुड। लेकिन कोई एक आंसर गलत दे दिया था, अब उसका भी गलत नहीं होगा। निम्नलिखित में से कौन सा मानव परजीवी प्रोटोजोआ मनुष्य के मुख में पाया जाता है और मसूड़ों को क्षति पहुंचाता है? इसमें से कौन है जो मुख में पाया जाता है और मसूड़ों को क्षति पहुंचाता है? Which of the following human parasite protozoans is found in the human mouth and damages gums, जो गम्स को डैमेज करता है। और उम्मीद करता हूं सभी का आंसर आ रहा होगा Entamoeba gingivalis is the right answer. यही हमारे माउथ में पाया जाता है और पायरिया डिजीज फैलाता है। हमने सारी डिजीज को डिटेल में पढ़ाया है, सबका मतलब ड्रग्स तक, मेडिसिन तक लिखवाया है, सबके टेस्ट तक लिखवाए हैं। आप सभी लोग बेहतरीन तरीके से वहां से ये चीजें बेहतर करिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। प्रोटोजोआ के जंतुओं में संकुचनशील धानी का कार्य क्या होता है? Contractile vacuole in protozoan mainly serve for, जो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल होती हैं प्रोटोजोवन में वो किसके लिए काम करती हैं? मेनली ये किसके लिए काम करती हैं? तो आप बताएंगे सर ये मेनली काम करती हैं आस्मो रेगुलेशन के लिए। किसके लिए? आस्मो रेगुलेशन के लिए ये मेनली काम करती हैं। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये किसके लिए काम करती हैं दोस्तों? तो आप बताएंगे सर ये मेनली काम करती हैं किसके लिए? सभी का आंसर आ रहा होगा सर ये काम करती हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आस्मो रेगुलेशन के लिए।
सेवनटीन नंबर क्वेश्चन, सत्य कथन पहचानिए। इसमें से सत्य कथन पहचानिए, कौन सा सत्य कथन है? प्रोटोजोआ अधिकतर विषमपोषी होते हैं। Protozoans are mainly heterotrophs. Protozoans are mainly heterotrophs. Water enters through osculum in sponge. Sponge में वाटर ऑस्कुलम से इंटर करता है। Cnidoblast are located at the base of hydra. All are true. बताने की कोशिश करिएगा कि इसका सही आंसर क्या होगा, और उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। जी, जो लोग आंसर डी कर रहे हैं वो कहां हैं, थोड़ा बताइएगा। स्पंज का डायग्राम देखिए, स्पंज का डायग्राम जब आप देखते हैं तो स्पंज का डायग्राम कुछ ऐसे आपको पढ़ाया गया है, और इस डायग्राम में आपने क्या देखा है? स्पंज के डायग्राम में आपने क्या देखा है? हमने बताया है कि स्पंज के डायग्राम में आपने क्या देखा है, तो आप कैसे टिक कर सकते हैं भाई? ये क्या होते हैं? पोर होते हैं, और ये पोर से पानी इसके अंदर आता है, और ये पोर क्या कहलाते हैं? ऑस्कुलम कहलाते हैं। ये पोर क्या कहलाते हैं? ऑस्कुलम कहलाते हैं। बताइएगा थोड़ा सा, ये पोर कहलाते हैं ऑस्टिया। ये ऑस्टिया से पानी अंदर आता है, यू ऑल नो, पानी यहां से अंदर आता है, और पानी कहां से बाहर जाता है? पानी बाहर जाता है, इसको बोलते हैं ऑस्कुलम। तो पानी कहां से जाता है? ऑस्कुलम से। तो आपका water enters through osculum in sponge, महागलत, महा महागलत। और निडोब्लास्ट हाइड्रा में बेस ऑफ हाइड्रा पाया जाता है। ये आपका हाइड्रा होता है, कौन होता है? ये आपका हाइड्रा होता है, और इस हाइड्रा के बेस, ये हाइड्रा का बेस होता है, और ये आपका हाइड्रा होता है। बताइएगा, निडोब्लास्ट हाइड्रा के बेस पर पाया जाता है, ये निडोब्लास्ट यहां पाया जाता है क्या? महागलत, ये भी गलत। इसका सही आंसर है प्रोटोजोवंस आर मेनली हेटेरोट्रॉप्स। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Protozoans are mainly heterotrophs is the right answer. जी, तो इस तरह से ऐसे क्वेश्चन से थोड़ा सा बचना है और अपने चीजों को बेहतर करते रहना है। ट्राइकोसिस्ट का क्या कार्य होता है? टेल मी फास्ट। सबसे पहले बताइएगा ट्राइकोसिस्ट किसमें पाया जाता है? सबसे पहले बताइएगा ट्राइकोसिस्ट किसमें पाया जाता है? सबसे पहले बताने की कोशिश करेंगे कि ये ट्राइकोसिस्ट किसमें पाया जाता है। टेल मी फास्ट। जी, ट्राइकोसिस्ट किसमें पाया जाता है? और उम्मीद करता हूं सभी का आंसर आएगा कि सर ट्राइकोसिस्ट पाया जाता है कहां? ये पैरामीशियम में पाया जाता है। और इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है ऑफेंस एंड डिफेंस। मोटा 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 भाई की तरह हम लोगों ने लिखा है कि इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है ऑफेंस और डिफेंस। और लगभग सभी लोगों का बिल्कुल सही आंसर आ रहा है। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 19।
बहुरूपी अवस्थाएं किसके जीवन चक्र में पाई जाती हैं? पॉलीमॉर्फिक फॉर्म्स आर फाउंड, बहुरूपी कह रहे हैं कि बहुरूपी, poly, polymorphic forms are found during the life cycle of, किसकी लाइफ साइकिल में पॉलीमॉर्फिक फॉर्म्स पाए जाते हैं? मतलब बहुरूपी अवस्थाएं किसमें देखने को मिली हैं? एंटअमीबा हिस्टोलिटिका में, ट्रिपैनोसोमा में, युगलिना में, बैलेंटिडम में। बताने की कोशिश करिएगा इसका सही आंसर क्या होगा, और उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा। टेल मी फास्ट, तो आप बताने की कोशिश करेंगे तो याद रख लेना कि पॉलीमार्फिज्म फॉर्म्स किसमें पाया जाता है, तो आप सभी का आंसर आएगा ट्रिपैनोसोमा गैम्बियंस में। पॉलीमार्फिज्म मतलब बहुत ज्यादा रूप कौन चेंज करता है, तो आप बताएंगे Trypanosoma is the right answer. इसका सही आंसर हो जाएगा Trypanosoma is the right answer. Next question, paramecium में संयुग्मन में किसका आदान प्रदान होता है? Conjugation in paramecium involves exchange of, किसका एक्सचेंज होता है? कॉन्जुगेशन क्या है? कॉन्जुगेशन रिप्रोडक्शन है। कॉन्जुगेशन क्या है? रिप्रोडक्शन है। आपसे पूछ रहा है कॉन्जुगेशन में किसका आदान प्रदान होता है? माइक्रोन्यूक्लियाई का, मेगा न्यूक्लियाई का, और बोथ ऑफ दिस का, नन ऑफ द एबव का। उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा कि इस सिचुएशन में किसका आदान प्रदान होता है। जी लगभग सभी लोग बेहतरीन आंसर कर रहे हैं, माइक्रोन्यूक्लियाई का आदान प्रदान होता है। किसका आदान प्रदान होता है दोस्तों? माइक्रोन्यूक्लियाई का आदान प्रदान होता है। उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा, करेक्ट होगा कि पैरामीशियम में दो न्यूक्लियस पाए जाते हैं, माइक्रोन्यूक्लियस और माइक्रोन्यूक्लियस। जो माइक्रोन्यूक्लियस होते हैं ग्रोथ डेवलपमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जबकि जो माइक्रोन्यूक्लियस होते हैं वो रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। कॉन्जुगेशन की अवस्था में क्या देखने को मिलता है? कॉन्जुगेशन में इसमें जब न्यूक्लियस डिवाइड होता है तो माइक्रोन्यूक्लियस चार बनते हैं डिवीजन के बाद, तीन डीजनरेट कर जाते हैं, एक माइक्रोन्यूक्लियस फंक्शनल होता है। सारे कॉन्सेप्ट को हम लोग मंडे को कल देखेंगे, डोंट वरी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, 21 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। विषम रूपी केंद्रक किसमें पाया जाता है? Heteromorphic nuclei are found in, heteromorphic nuclei किसमें पाया जाता है? सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा, हेट्रोमॉर्फिक न्यूक्लियाई किसमें पाया जाता है? आपका आंसर है मसल सेल्स में, आपका आंसर है ह्यूमन जर्म सेल्स में, आपका आंसर है न्यूरॉन्स में, आपका आंसर है सिलिएटेड प्रोटोजोअन्स में। तो आप सभी का आंसर आ रहा होगा सर, जितने सिलिएटेड प्रोटोजोअन, प्रोटोजोअन होते हैं उसमें सब में क्या पाया जाता है? उसमें सब में पाया जाता है आपका इंपॉर्टेंट और मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या? तो आप बताएंगे सर इसमें हेट्रोमॉर्फिक न्यूक्लियस पाया जाता है। क्या पाया जाता है? हेट्रोमॉर्फिक न्यूक्लियस पाया जाता है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट।
क्या पाया जाता है? हेट्रोमार्फिक न्यूक्लियस पाया जाता है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, पैरामीशियम का सूक्ष्म केंद्रक होता है। बताने की कोशिश करिएगा सूक्ष्म केंद्रक कैसा होता है। उम्मीद करता हूं सभी का आंसर आएगा। जैसे पैरामीशियम का सूक्ष्म केंद्रक होता है, कैसा होता है दोस्तों? चाहे माइक्रो न्यूक्लियस पूछे चाहे मैक्रो न्यूक्लियस पूछे, दोनों की कंडीशन होगी कि आपसे चाहे माइक्रो न्यूक्लियस पूछेगा चाहे मैक्रो न्यूक्लियस पूछेगा, माइक्रो पूछे या मैक्रो पूछे, दोनों के केस में आप बताएंगे सर न्यूक्लियस टू एन होता है। कैसा होता है? टू एन होता है। और उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का बेहतरीन आंसर आएगा कि कैसा होता है, टू एन होता है। पैरामीशियम में संयुग्मन सहायता करता है, Conjugation helps in paramecium. Paramecium में कॉन्जुगेशन सहायता करता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि पैरामीशियम में कॉन्जुगेशन किसमें सहायता करता है, तो दोस्तों आपके सामने है कि रेजुवेनेशन में, बिल्कुल बहुत ही आसान है, रेजुविनेशन में बिल्कुल सही है, हेरिडिटरी वेरिएशन में जी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, दो पैरामीशियम पास आते हैं और हेरिडिटरी वेरिएशन देखने को मिलता है। न्यूक्लियर रीऑर्गेनाइजेशन में बिल्कुल सही है, न्यूक्लियर रीऑर्गेनाइजेशन में जैसे कि आप इंडोमिक्सिस जानते हैं, एपोगैमी जानते हैं और ये सब एपीमिक्सिस जानते हैं, ये सारे कॉन्सेप्ट हम कल क्लियर करने वाले हैं आप लोगों की अपने पेड बैच की क्लास में। और ऑल द एबव, इसका सही आंसर जितने लोगों ने टिक किया होगा ऑल द एबव, उन सभी लोगों का आंसर हंड्रेड करेक्ट है। जितने लोगों ने टिक किया है all the above are correct. Silver line तंत्र संबंधित है, बताने की कोशिश करिएगा। Silver line system is associated with, silver line system is associated with, silver line system किससे संबंधित है? प्लाज्मोडियम से, एंटामीबा से, पैरामीशियम से, साइकॉन से, बताइएगा फास्ट। और उम्मीद करता हूं सभी का बेहतरीन आंसर आ रहा होगा, सिल्वर लाइन संबंधित है। और सबको याद भी आया होगा कि सिल्वर लाइन किससे संबंधित है। याद आया दोस्तों? जी सर याद आया। ये बेसल ग्रेन्यूल्स होता है जहां से फ्लैजिला निकला होता है। इसी बेसल ग्रेन्यूल्स को क्या कहते हैं? काइनेटोसोम कहते हैं। क्या कहते हैं? इसी को काइनेटोसोम कहते हैं। कई सारे बेसल ग्रेन्यूल्स जब आपस में जिससे जुड़ते हैं उसे काइनेटोमेटा कहते हैं।
क्या कहते हैं? काइनेटोडिस्मेटा कहते हैं। ये सब मिल करके, ये सब मिल करके क्या करते हैं? न्यूरोमोटर सिस्टम का फॉर्मेशन करते हैं। किसमें? पैरामीशियम में। इसी को सिल्वर लाइन कहा जाता है। आपके एग्जाम में यही क्वेश्चन पुट अप हुआ कि सिल्वर लाइन तंत्र किससे संबंधित है, आपको सिर्फ बताना था पैरामीशियम से। अगर आपसे कोई अंदर जाके भी पूछता ना, तो मुझे आप पर पूरा यकीन है कि आप सभी लोग ऐसे बताते कि बेसल ग्रेन्यूल को काइनेटोसोम कहते हैं, कई सारे काइनेटोसोम मिलकर के जिससे जुड़े होते हैं उन्हें काइनेटोडिस्मेटा कहते हैं, और इस काइनेटोडिस्मेटा से एक मोटर, एक न्यूरोमोटर सिस्टम का फॉर्मेशन होता है और इसे ही हम लोग सिल्वर लाइन कहते हैं। किसमें पाया जाता है? पैरामीशियम में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 25। पैरामीशियम के संयुग्मन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? ये कॉन्जुगेशन कल आप पढ़ लेंगे तो आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। इसमें से अभी हमने आपसे बात किया ना कि क्या किया कि कॉन्जुगेशन में क्या होता है। कॉन्जुगेशन में 4 माइक्रोन्यूक्लियाई बनते हैं, जिसमें से 3 माइक्रोन्यूक्लियाई डीजनरेट कर जाते हैं, केवल एक फंक्शनल होता है। अगर इतनी बात भी याद होगी तो आपका ये क्वेश्चन हैंडल हो जाएगा। इसमें कह रहे हैं कि zygote nucleus undergoes 8 successive division in each conjugate, याद नहीं रखिएगा। कौन सा ट्रू पूछा है। Out of the twelfth micronuclei, twelfth micronuclei से कोई मतलब, आउट ऑफ 4 माइक्रोन्यूक्लियाई, यही आपका आंसर होगा जी। बस इतनी बात याद रखना है कि इसमें 4 माइक्रोन्यूक्लियाई बनते हैं और जो चारों माइक्रोन्यूक्लियाई बनते हैं उसमें से 3 डीजनरेट कर जाते हैं, केवल एक फंक्शनल होता है। कल इस प्रोसेस को सीखेंगे। मलेरिया परजीवी का संक्रामक अवस्था कौन सी होती है? मलेरिया परजीवी की संक्रामक अवस्था कौन सी होती है? The infective stage of malarial parasite is, malaria parasite की, मलेरियल पैरासाइट की संक्रामक अवस्था कौन सी होती है, बताने की कोशिश करिएगा और उम्मीद करता हूं कि आप सभी का बेहतरीन और करेक्ट आंसर आएगा। सभी का आ रहा होगा ट्रोफोजोइट, मेरोजोइट्स, स्पोरोजोइट, सिस्ट, और सभी लोग आंसर कर रहे होंगे sporozoite is the right answer. सभी लोग आंसर कर रहे होंगे sporozoite is the right answer, और पूरी तरीके से कॉन्फिडेंस में भी होंगे और अच्छा कर रहे होंगे जी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 27 आपकी स्क्रीन पर। निम्न में से कौन रोगजनक कशाभी नहीं है? Most important, which of the following is not a pathogenic flagellate? इसमें से कौन है जिसमें फ्लैजिलेट नहीं है? कौन सा फ्लैजिलेट नहीं है? जियार्डिया फ्लैजिलेट पाया जाता है, फ्लैजिलेट है। लिस्मानिया फ्लैजिलेट है, ट्रिपैनोसोमा फ्लैजिलेट है, नॉक्टिलुका ये फ्लैजिलेट नहीं है।
आपसे पूछा है कौन सा नहीं है, आप सभी का आंसर आ रहा होगा नॉक्टिल्यूका। कौन सा नहीं दोस्तों? Noctiluca is the right answer. Sir यही नहीं है नॉक्टिल्यूका। जी बहुत अच्छे, वेरी गुड, एक्सीलेंट। मलेरिया परजीवी के गैमेटोसाइट बनते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हम केवल आपके आंसर चेक करेंगे, हम केवल आपके आंसर चेक करेंगे। फटाफट बताइएगा, फटाफट बताइएगा, मुझे केवल आंसर चेक करना है। Tell me fast. C D तीन तीन ऑप्शन कैसे दिख रहे हैं? बी सी डी तीन तीन ऑप्शन कैसे दिख रहे हैं? मलेरिया परजीवी के गैमेटोसाइट बनते हैं मादा एनाफिलीज के आमाशय में, मनुष्य के रक्त में, एनाफिलीज की लार ग्रंथियों में, या स्टमक ऑफ मेल एनाफिलीज यहां बनते हैं, महागलत। ब्लड ऑफ मैन जी यही बनते हैं, ब्लड ऑफ मैन में बनते हैं। स्टमक ऑफ फीमेल एनाफिलीज महागलत। सलेवरी ग्लैंड्स ऑफ एनाफिलीज महागलत। दोस्तों ब्लड ऑफ मैन में बनते हैं। गैमेटोसाइट क्या होते हैं? जो गैमीट का फॉर्मेशन करते हैं। गैमेटोसाइट जैसे ही ह्यूमन के ब्लड में गैमेटोसाइट का फॉर्मेशन होता है, जैसे ही गैमेटोसाइट का फॉर्मेशन होता है, वैसे ही जैसे ही मनुष्य के ब्लड में क्या बनता है, जैसे ही मनुष्य के ब्लड में, जैसे ही मनुष्य के ब्लड में क्या बनता है, जैसे ही मनुष्य के ब्लड में गैमेटोसाइट बनता है दोस्तों, क्या बनता है? जैसे ही मनुष्य के ब्लड में गैमेटोसाइट बनता है, वैसे ही ये कोई मच्छर जब मनुष्य को काटता है तो ये गैमेटोसाइट उसके अंदर चला जाता है और वहां जाके सरवाइव करता है। अगर ये गैमेटोसाइट मनुष्य के ब्लड में रह जाएगा तो यहां का टेम्परेचर, उसे थोड़ा और टेम्परेचर चाहिए होता है। टेम्परेचर की वजह से गैमेटोसाइट कहां बनता है? गैमेटोसाइट ये ह्यूमन के ब्लड में बनता है, ह्यूमन के ब्लड में गैमेटोसाइट्स बनते हैं, याद रखना ह्यूमन के ब्लड में बनते हैं। और यहां पर ये गैमीट में चेंज नहीं होते, क्योंकि गैमीट में चेंज होने के लिए टेम्परेचर इनको ज्यादा चाहिए होता है, इसलिए ह्यूमन के ब्लड में गैमीट का फॉर्मेशन नहीं होता। लेकिन जब गैमेटोसाइट्स बने होते हैं और उस समय कोई मच्छर मनुष्य को काटता है तो मनुष्य के ब्लड के साथ गैमेटोसाइट मच्छर के माउथ में चले जाते हैं और जब माउथ से स्टमक में पहुंचते हैं तो वहां पर गैमीट का फॉर्मेशन करते हैं, वहीं पर गैमीट का फॉर्मेशन। आपसे क्वेश्चन पूछा जाए गैमीट कहां बनता है, आंसर लगेगा स्टमक ऑफ फीमेल एनाफिलीज।
अगर आपसे क्वेश्चन पूछे, अगर आपसे क्वेश्चन पूछे गैमेटोसाइट्स कहां बनता है, ब्लड ऑफ ह्यूमन, तो आप बताएंगे सर ह्यूमन के ब्लड में बनता है गैमेटोसाइट। और गैमीट कहां बनते हैं? गैमीट बनते हैं आपके मच्छर के स्टमक में। क्लियर? एक बार थंब अप करके बताने की कोशिश करें, क्लियर टू ऑल और नॉट? और जो लोग क्लास में देर से जुड़े हैं, न्यूटन का नियम का पालन करते हुए लाइक की बटन को प्रेस करें और अपने लाइक को 400 के पार करें। Fast, don't let. उम्मीद करता हूं सभी लोगों को यहां तक की बातें समझ में आई जी। और इस डायग्राम से अर्चना जी बहुत अच्छी, वेरी गुड, क्लियर। और अगर कोई मच्छर उस समय मनुष्य को नहीं काटता तो गैमेटोसाइट की डेथ हो जाती है, गैमेटोसाइट मर जाता है, लेकिन मरा हुआ गैमेटोसाइट आपके ब्लड में रहता है। क्लियर? उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, question number 29, quartan malaria is caused by. Quartan malaria कौन फैलाता है? क्वार्टन मलेरिया कौन फैलाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपके सामने कुछ मलेरिया के नाम हैं, जिसमें से पहला मलेरिया का नाम है, नोट करिएगा, पहला मलेरिया कहलाता है टर्टियन मलेरिया। कौन सा? टर्टियन, या आप कह सकते हैं टर्शियन मलेरिया। पहला मलेरिया है tertian malaria, most important tertian malaria. और दूसरा मलेरिया है आपका टर्शियन के बाद क्वार्टन मलेरिया। कौन सा? क्वार्टन मलेरिया। ये आपसे अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है कि टर्टेरियन मलेरिया, क्वार्टन मलेरिया और एक मलेरिया होता है दैनिक मलेरिया, जिसे हम लोग बोलते हैं क्यूटिडियन मलेरिया। कीवोटीडियन मलेरिया क्या बोलते हैं? कीवोटीडियन मलेरिया। ये तीन टाइप के मलेरिया हैं, कीवोटीडियन मलेरिया, ये तीन टाइप के मलेरिया हैं, याद रखना, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कभी भी आपसे पूछे कि टर्टियन मलेरिया कौन फैलाता है, ये टर्टियन मलेरिया के लिए कौन जाना जाता है, तो आप नाम लीजिएगा, इसके लिए जाना जाता है वाइवैक्स। कौन जाना जाता है? वाइवैक्स। इसके लिए जाना जाता है फाल्सीपेरम। कौन जाना जाता है? फाल्सीपेरम। इसके लिए वाइवैक्स जाना जाता है, फाल्सीपेरम जाना जाता है। मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और याद रखना कि कभी भी मत भूलना, इसमें हमेशा, इसमें हमेशा 48 घंटे में, 48 घंटे में एक बार बुखार आता है, 48 घंटे में इसमें फीवर आता है। और जो क्वार्टन मलेरिया है ये फैलाता है कौन सा? ये फैलाता है प्लाज्मोडियम मलेरी या प्लाज्मोडियम मलेरिया फैलाता है। इसमें व्यक्ति को 72 घंटे में फीवर एक बार आता है, इसमें व्यक्ति को 72 घंटे में फीवर आता है। याद रखना, क्वार्टियन मलेरिया में व्यक्ति को 72 घंटे में फीवर आता है।
फाल्सीपेरम और वाइवैक्स जो है ये टर्शियन मलेरिया फैलाता है, इसमें फीवर 48 घंटे में आता है। और क्यूटिडियन इसे हम लोग दैनिक मलेरिया के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? दैनिक मलेरिया के नाम से जानते हैं। दैनिक मलेरिया, दैनिक मलेरिया के नाम से जानते हैं, डेली वाला मलेरिया। इसमें हर व्यक्ति को डेली डेली बुखार आता है 24 घंटे में। जब व्यक्ति को 24 घंटे में बुखार आए, जब व्यक्ति को 24 घंटे में बुखार आए तो उसे बोलते हैं क्यूटिडियन मलेरिया। क्या बोलते हैं? क्यूटिडियन मलेरिया कहते हैं। दोस्तों ये जो मलेरिया है क्यूटिडियन मलेरिया, ये केवल वाइवैक्स से नहीं, केवल फाल्सीपेरम से नहीं, केवल मलेरी से नहीं, केवल ओवी, ओवी, ओवेल से नहीं, बल्कि ये एक से ज्यादा पैरासाइट से होता है। जब कोई मच्छर आपको काटा, प्लाज्मोडियम वाइवैक्स का या फाल्सीपेरम का या मलेरी का या ओवेल का पैरासिटिक आपके ब्लड में छोड़ दिया, पैरासाइट को छोड़ दिया, तो इन तीनों चारों ने मिलकर जो बीमारी कॉज की वो भी मलेरिया थी, उसे कहते हैं क्यूटिडियन मलेरिया। और इस क्यूटिडियन मलेरिया में दोस्तों व्यक्ति को 24 घंटे में एक बार बुखार आता है, इसीलिए इसको डेली रूटीन मलेरिया कहा जाता है, इसीलिए इसको डेली रूटीन मलेरिया के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रमस्तिष्क मलेरिया इसके द्वारा होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सेरिब्रल मलेरिया किसके द्वारा होता है? इसी को दूसरे नाम से जानते हैं मैलिग्नेंट मलेरिया। किसके नाम से? मैलिग्नेंट मलेरिया के नाम से जानते हैं इसी को, इसी को मैलिग्नेंट मलेरिया के नाम से जानते हैं। सेरिब्रल मलेरिया कहलाता है। क्या कहलाता है? सेरिब्रल मलेरिया कहलाता है। इसी को हम लोग किसके नाम से जानते हैं? इसी को हम लोग मैलिग्नेंट मलेरिया के नाम से जानते हैं। कौन फैलाता है? बच्चे बच्चे को पता है, Plasmodium falciparum is the right answer. Plasmodium falciparum is the right answer. और उम्मीद करते हैं आप सभी का बिल्कुल सही आंसर आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, और उम्मीद करते हैं सभी लोगों का बेहतरीन आंसर आएगा। बताने की कोशिश करिएगा, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, सभी लोग फटाफट बताने की कोशिश करेंगे और उम्मीद करता हूं सभी का बेहतरीन आंसर आएगा। सभी लोग जी, अरे शारमीन जी आयत से कह दीजिए पढ़ती रहे जी। अरविंद जी, उम्मीद करता हूं सभी लोगों की बातें यहां तक क्लियर हो रही होंगी। उम्मीद करता हूं सभी लोगों की बातें यहां तक क्लियर हो रही होंगी। और सबका आंसर आया माउर्स डॉट किसमें बनते हैं? फाल्सीपेरम में। Plasmodium falciparum is the right answer. अभी बताया था मां आता है तो कौन सा डॉट बनेगा? माउरर डॉट्स बनता है। Most most important. Next question, cytopyge पाया जाता है, बताइएगा दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन, साइटोपाइग पाया जाता है, टेल मी फास्ट।
साइटोपाइग किसमें पाया जाता है? सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा, साइटोपाइग किसमें पाया जाता है? उम्मीद करता हूं सभी का बेहतरीन आंसर आ रहा होगा। साइटोपाइग किसमें पाया जाता है? सबका आंसर आ रहा होगा। साइटोपाइग को और किस नाम से जानते हैं बताइएगा। Cytopyge also known as, also known as cytopy, cytopyge को और किस नाम से जानते हैं? तो आप बताएंगे सर इसे हम लोग साइटोप्रोक्ट के नाम से जानते हैं, इसे हम लोग साइटोप्रोक्ट के नाम से जानते हैं और इसे हम लोग एनल पोर के नाम से भी जानते हैं, एनल पोर के नाम से भी जानते हैं। और जब हम लोगों ने पढ़ा था किसको, जब हम लोगों ने पढ़ा था, जब हम लोगों ने पढ़ा था किसको, तो आप बताएंगे सर जब हम लोगों ने पढ़ा था पैरामीशियम को, किसको पढ़ा था? पैरामीशियम को पढ़ा था। तो पैरामीशियम में हम लोगों ने देखा था यहां पर एक एनल पोर होता है और इस एनल पोर को हम लोग क्या कहते हैं? इसी एनल पोर को हम लोग साइटोपाइग कहते हैं। ये क्या करता है? अनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल को बाहर करने में मदद करता है। ये अनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल को बाहर करने में मदद करता है, इसे साइटोप्रोक्ट कहा जाता है। किसमें पाया जाता है? पैरामीशियम में पाया जाता है। दीमक लकड़ी का पाचन ऐसे एंजाइम के द्वारा करता है, दीमक लकड़ी का पाचन ऐसे एंजाइम के द्वारा सहायता से करता है जो स्रावित होता है। कहां से स्रावित होता है? दीमक जो है वो लकड़ी का पाचन करता है, बताइएगा कहां से स्रावित होता है? उम्मीद करता हूं सभी लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा। जी, जो दीमक होता है, जो दीमक जिसे टर्माइट कहते हैं, टर्माइट में, टर्माइट में एक सहजीवी, एक सहजीवी प्रोटोजोआ पाया जाता है जिसका नाम है ट्राइकोनिम्फा। क्या नाम है? जैसे ट्राइकोसिस्ट याद किया है ना, वैसे याद कर लेना ट्राइकोनिम्फा। क्या नाम है? Trichonympha. Most most important, most important. Termites digest wood with the help of an enzyme secreted by the, कौन सिक्रीट करता है? तो ये ट्राइकोनिम्फा सिक्रीट करता है। और ये ट्राइकोनिम्फा क्या है दोस्तों? तो आप बताएंगे सर ये ट्राइकोनिम्फा सिम्बियोटिक प्रोटोजोआ है। क्या है? सिम्बियोटिक प्रोटोजोआ है जो ग्लूकोसाइडेज एंजाइम निकालता है। कौन सा एंजाइम निकालता है? ग्लूकोसाइडेज। ये ग्लूकोसाइडेज एंजाइम निकालता है और ये ग्लूकोसाइडेज एंजाइम क्या करता है? ये ग्लूकोसाइडेज एंजाइम जो होता है ये डाइजेशन करता है सेलुलोज का। किसका?
सेलुलोज का डाइजेशन करता है। इस लक, दीमक लकड़ी का पाचन ऐसे एंजाइम से करती है जो स्रावित होता है। किससे स्रावित होता है? ट्राइकोनिम्फा से। कौन सा एंजाइम है? ग्लूकोसाइडेज है। ये क्या करता है? लकड़ी का पाचन करता है। किसका पाचन करता है? लकड़ी का पाचन करता है। और उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट आ रहा होगा कि ये किसका पाचन करता है? ये लकड़ी का पाचन करता है। और सभी लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा होगा कि ये लकड़ी का पाचन। नोट डाउन, सभी लोग फटाफट नोट डाउन करेंगे, ये किसका पाचन करता है? ये लकड़ी का पाचन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34, लैंगिक जनन का कोई प्रमाण नहीं मिलता। लैंगिक जनन का कोई प्रमाण नहीं मिलता। Sexual reproduction, the proof of sexual reproduction is not found in, इसमें से किसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का कोई प्रूफ नहीं मिलता है? किसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का कोई प्रूफ नहीं मिलता है? आप बताएंगे सर हम लोगों ने पढ़ा था यूग्लिना वायरिडिस में कोई सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का प्रूफ नहीं था। यूग्लिना वायरिडिस में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का कोई प्रूफ नहीं था, हम सभी लोगों ने देखा था, जाना था और जानते हैं। बिल्कुल सही। अरे जो बता रहा है पैरामीशियम सुधर जाए, कॉन्जुगेशन में देखा नहीं था, गंदे सड़े लोग। कोशिका द्वारा जल पानी की प्रक्रिया, जल पीने की प्रक्रिया को कहते हैं। The cells, the cells water drinking phenomena is termed as, the cells water drinking phenomena is termed as circumfluence, ingestion, circumvallation या पिनोसाइट। आप सभी का आंसर आ रहा होगा कि सर हम लोग दो चीजें जानते हैं, एक फैगोसाइटोसिस जानते हैं, यही अमीबा से सीखे हैं। अमीबा जब सॉलिड मटेरियल फूड का कुछ खाता है, जब सॉलिड मटेरियल खाता है, जब सॉलिड मटेरियल खाता है तो उसे कहते हैं फैगोसाइटोसिस। और जब पीने वाला खाता है, पीने वाला, पीने वाला खाता है मतलब जब पीता है, लिक्विड खाता है, लिक्विड पीता है, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे कहते हैं पाइनोसाइटोसिस। और उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों का यहां तक की बातें बेहतरीन तरीके से क्लियर होंगी। जी उम्मीद करता हूं कि क्लियर टू ऑल। जब सॉलिड मटेरियल खाएगा तो उसे फैगोसाइटोसिस बोलिएगा, और जो हम लोग खाते हैं, हम लोग खाते हैं उसे इंजेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जो हम लोग खाते हैं उसे इंजेशन बोलते हैं। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन 36, अमीबा के पदार्थ इसके लिए महत्वपूर्ण होते हैं। अमीबा में जो स्यूडोपोडिया होता है, the pseudopodia of amoeba are important for, amoeba के स्यूडोपोडिया इंपॉर्टेंट होते हैं फीडिंग के लिए, ऑफेंस एंड डिफेंस के लिए, लोकोमोशन के लिए, या फिर लोकोमोशन एंड फीडिंग के लिए। बताने की कोशिश करिएगा, उम्मीद करता हूं सभी लोगों का सही आंसर आएगा।
किसके लिए स्यूडोपोडिया इंपॉर्टेंट होते हैं? अमीबा के स्यूडोपोडिया किसके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं? आप सबका आंसर आ रहा होगा सर ये इंपॉर्टेंट होते हैं लोकोमोशन और फीडिंग के लिए। जब बात होती है अमीबा की तो अमीबा की डाइजेशन की प्रक्रिया बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जब बात होती है अमीबा की तो अमीबा की डाइजेशन की प्रक्रिया बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अमीबा फूड का डाइजेशन दोनों तरीके से करता है, both extra cellular, both extra cellular, extra cellular and intracellular. इसमें एक्स्ट्रा सेलुलर और इंट्रासेलुलर दोनों डाइजेशन आपको देखने को मिलेगा। किसमें? अमीबा में। नहीं दोस्तों, लिखिएगा both extra cellular and intracellular digestion seen in, किसमें पाया जाता है? तो आंसर दीजिएगा हाइड्रा में। किसमें? हाइड्रा में पाया जाता है एक्स्ट्रा सेलुलर और इंट्रासेलुलर। लेकिन इसमें, इसमें कैसा पाया जाता है? तो आप बताएंगे सर इसमें इंट्रासेलुलर पाया जाता है। कैसा पाया जाता है? इंट्रासेलुलर। इसमें इंट्रासेलुलर डाइजेशन पाया जाता है। अपनी कॉपी में नोट में कहीं लिखिएगा कि अमीबा में इंट्रासेलुलर डाइजेशन पाया जाता है और इंट्रासेलुलर और एक्स्ट्रासेलुलर दो, दोनों किसमें पाया जाता है? हाइड्रा में पाया जाता है। हाइड्रा को सिलेंट्रेट्स कहते हैं, ये सिलेंट्रेट को बिलोंग करता है। और एक्स्ट्रा सेलुलर अकेले किसमें पाया जाता है? आप बताएंगे एक्स्ट्रा सेलुलर हम लोगों में पाया जाता है। हम लोगों में, हम लोगों में एक्स्ट्रा सेलुलर पाया जाता है। किसमें? हम लोग में। हम लोग में कौन सा पाया जाता है? एक्स्ट्रा सेलुलर पाया जाता है। जब डाइजेशन की प्रक्रिया के लिए अलग से कोई कैविटी प्रेजेंट हो, अलग से कोई ट्यूब प्रेजेंट हो, अलग से कोई एलिमेंट्री कैनाल प्रेजेंट हो और डाइजेशन की प्रक्रिया उसमें पूरी हो, तो उसे एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन कहते हैं। फिर से, जब डाइजेशन की प्रक्रिया किसी अलग से ट्यूब में हो, अलग से कैविटी में हो, अलग से एलिमेंट्री कैनाल में हो, इसका मतलब ऐसे डाइजेशन को एक्स्ट्रा सेलुलर कहते हैं। जो जीव यूनिसेलुलर है, एक सेल का बना है, उसमें डाइजेशन की प्रक्रिया उसी सेल के अंदर होती है। किसमें होती है? उसी सेल के अंदर होती है। अलग से कोई आहार नाल नहीं होती, अलग से कोई कैविटी या गुहा नहीं होती, अलग से ट्यूब या नली नहीं होती। अमीबा में, अमीबा ऐसे पानी में सैर करता रहता है, अमीबा ऐसे पानी में सैर करता रहता है, अमीबा पानी में चलता रहता है। जब ये पानी में चलता रहता है तो पानी में चलते समय अगर कोई फूड मटेरियल इससे यहां पर टकरा जाता है, अगर कोई फूड मटेरियल यहां से टकरा जाता है तो अमीबा अपनी बॉडी को ऐसे कर लेता है, इसे बोलते हैं इनवेजिनेशन। क्या बोलते हैं? इनवेजिनेशन बोलते हैं। अमीबा अपनी बॉडी को ऐसे कर लेता है और ये फूड मटेरियल कहां आ जाता है? यहां आ जाता है। और अमीबा फिर क्या करता है? अमीबा अपने को कवर कर लेता है। और जो फूड मटेरियल यहां से यहां आया, इसी को कहते हैं दोस्तों फैगोसाइटोसिस। क्या कहते हैं? फैगोसाइटोसिस। क्या कहते हैं? फैगोसाइटोसिस कहते हैं, या इसी को हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं बताएंगे सर? इसी को कहते हैं इंजेशन। क्या कहते हैं? Ingestion of food. क्या कहते हैं? Ingestion of food. जब अमीबा का फूड यहां आ जाता है तो अमीबा क्या करता है? अमीबा अपने फूड को आगे मूव करता है और अमीबा का फूड आ जाता है यहां पर, यहां पर। अब यहां पर फूड आ गया, अब इस पर क्या होती है? अब इस पर होती है एंजाइम एक्टिविटी। अब इस पर क्या होती है? इस पर होती है एंजाइम एक्टिविटी। और जब एंजाइम एक्टिविटी होती है तो इसको कहते हैं डाइजेशन। इस पर एंजाइम एक्टिव होगा और जब एंजाइम एक्टिव होगा तो इसका होगा डाइजेशन। और जब डाइजेशन होगा तो इसका दो पार्ट अलग हो जाएगा, एक पोषक पदार्थ होगा और एक वेस्ट प्रोडक्ट होगा। जो वेस्ट प्रोडक्ट होगा उसको शरीर से बाहर निकाल दिया जाएगा, इसे बोलते हैं एक्सोसाइटोसिस। क्या बोलते हैं? एक्सोसाइटोसिस, या इसे बोलते हैं इजेक्शन। क्या बोलते हैं? इजेक्शन। और जो पोषक पदार्थ होगा वो अवशोषित कर लिया जाएगा और अमीबा में ये विलीन हो जाएगा। अमीबा कहता है कि अगर कोई फूड मटेरियल यहां से टकराए तो इसको भी अंदर कर लेगा, यहां से टकराए तो इसको भी अंदर कर लेगा, यहां से टकराए तो इसको भी अंदर कर लेगा, यहां से टकराए तो इसको भी अंदर कर लेगा, यहां से टकराए तो इसको भी अंदर कर लेगा। मतलब पूरी बॉडी में जहां से भी टकराएगा अमीबा सबको अंदर कर लेगा। लेकिन पैरामीशियम में ऐसा नहीं होता। कहा जाता है कि पैरामीशियम पूरे दिन भर में लगभग 50 लाख बैक्टीरिया को खाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये कहीं से एक समय में न जाने कितने फूड मटेरियल को अंदर कर लेता है और अंदर करने के बाद पूरे इसके बॉडी में एक ही कोशिका होती है, इसी के अंदर डाइजेशन, इसी के अंदर एब्जॉर्प्शन, इसी के अंदर एसिमिलेशन, इसी के अंदर इजेक्शन, सभी क्रिया होती है। इसलिए इसे कहते हैं इंट्रासेलुलर डाइजेशन।
याद रखिएगा, अमीबा के जैसे बहुत अच्छा हुआ कि हम लोगों का नहीं होता। अगर हम लोगों का कोई माउथ बंद कर दे तो खाना चाहे जितना लजीज रखा हो, चाहे जितना स्वादिष्ट रखा हो, आप नहीं खा सकते। और कहीं आप अमीबा होते तो खाने पर लोट पोट जाते। तो दोस्तों शादियों में फिर क्या होता आपको पता है ना, बड़ी बड़ी देग होती, कुछ लोग तो कुआँ खुदवा के रखते, खाना उसी में डाल देते और लोग जाते, कूदते, लगाते, अंदर करते, बाहर आ जाते। फिर सारा क्रेज खत्म हो जाता। शादियों में जो इतना खर्च होता है, लोग कपड़ों में, चीजों में, ज्वेलरी में, मेकअप इतना जो, जो लोग करके जाते हैं, सारी चीजों से छुटकारा होता। काश हम लोग भी अमीबा होते तो ऐसा होता। और अच्छा हुआ कि हम लोग अमीबा नहीं हैं। उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें क्लियर। आइए क्वेश्चन पर। संघ प्रोटोजोआ के वर्गीकरण का मुख्य आधार है। टेल मी फास्ट। संघ प्रोटोजोआ के वर्गीकरण का मुख्य आधार है। The main basis of classification of phylum protozoa. Phylum protozoa के क्लासिफिकेशन का बेस आधार क्या है? शरीर की माप, size of the body, locomotory organelles, shape of acellular body, number of nuclei. बताइए fast fast, what will be the answer? और उम्मीद करता हूं लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा कि क्या लोकोमोटरी आर्गन, क्या दोस्तों locomotory organ is the right answer. Number of nuclei, अगर एक आंसर टिक करना है तो इस आधार पर हम लोग टिक कर सकते हैं, लेकिन दूसरा ऑप्शन भी याद रखिएगा, कभी क्वेश्चन में पूछे तो आंसर सही होगा। प्रोटोजोआ का ऐसे क्वेश्चन हमेशा दोनों ऑप्शन सही मान लिए जाते हैं। प्रोटोजोआ का वर्गीकरण आधारित था, प्रोटोजोआ का वर्गीकरण आधारित था स्केलेटन स्ट्रक्चर पर, पेलिकल पर, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल पर और लोकोमोटरी ऑर्गेनेल पर। बताने की कोशिश करिएगा ये किस पर आधारित था। और उम्मीद करता हूं लगभग आप लोगों का सभी का करेक्ट आंसर आ रहा है सर, ये आधारित था किस पर? लोकोमोटरी आर्गन पर। और उम्मीद करता हूं सभी लोगों का आंसर आ रहा है D is the right answer. उनतालीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। निम्न में से किस आधार पर प्रोटोजोआ संघ चार वर्गों में बांटा गया है? प्रोटोजोआ को चार वर्गों में किस आधार पर बांटा गया है, बताने की कोशिश करिएगा। न्यूक्लियर स्ट्रक्चर पर, लोकोमोटर स्ट्रक्चर पर, मोड ऑफ रिप्रोडक्शन पर, मोड ऑफ न्यूट्रिशन पर। तो सबका आंसर आएगा लोकोमोटरी स्ट्रक्चर पर। इसे चार क्लासेस में डिवाइड किया और उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का आंसर यहां तक का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। बताने की कोशिश करिएगा जी, सभी लोगों का डन, ओके।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 40 आपकी स्क्रीन पर। बायोल्यूमिनेसेंस प्रदर्शित होती है, बताने की कोशिश करिएगा। Bioluminescence, bioluminescence is exhibited by, bioluminescence किससे प्रदर्शित होता है? सिरेटियम से, टैक्सोप्लाज्मा से, पैरामीशियम से, प्लाज्मोडियम से। तो आप सभी का आंसर आएगा सर पैरामीशियम तो होगा नहीं, ये चमकता नहीं है। प्लाज्मोडियम तो होगा नहीं, ये चमकता नहीं है। बचे दो ऑप्शन, टैक्सोप्लाज्मा से या सिरेटियम से। आपका आंसर आएगा Ceratium is the right answer. Ceratium एक प्रोटोजोअन होता है जिसकी वजह से ये चमकता है, तो Ceratium is the right answer. और उम्मीद करता हूं इसमें बायोलुमिनेसेंट सेल्स पाई जाती हैं जो इसको चमकाने में मदद करती हैं। बायोलुमिनेसेंट सेल्स होती हैं जो इसको चमकाने में मदद करती हैं। दोस्तों एक बार बताने की कोशिश करिएगा, प्रोटोजोआ का रिवीजन के बाद प्रैक्टिस करने में आपको कितना आसान क्वेश्चन लग रहा है, एक बार थंब अप करके बताइएगा। जितने लोगों को सारे क्वेश्चन इजी लग रहे हैं वो ये समझें कि एग्जाम का लेवल यही होता है, लेकिन हम लेवल से काफी ऊपर चल रहे हैं इसलिए आपको आसान लग रहा है। एक बार थंब अप करके इशारा करिएगा कि किस तरीके से आपको फील हो रहा है। जी सोनी निषाद जी, आरती राजपूत जी, राजीव कुमार जी, चांदनी जी, नेहा जी, अनीता जी, साक्षी जी, उपासना जी, अजय कुमार जी, अभिषेक जी, खुशबू जी, दीपशिखा जी, सैंडी जी, ऋचा सक्सेना जी, मंसूर अली जी, अंकिता मौर्य जी और त्रिषा यादव जी, अभिषेक कुमार जी, अनुरोध कुमार जी, रवि मिश्रा जी, सोनम सोनम राजपूत जी, सुमन जायसवाल जी, दीप्ति जी, उदय जी, विशाल वर्मा जी, अल्पना सैनी जी, राजू कुमार जी, जी अनुरोध कुमार जी, विशाल वर्मा जी, जितेंद्र शुक्ला जी, ममता यादव जी, अनुकृति सिंह जी, निकिता सिंह जी, नीता पांडे जी, लता नयन जी, सृष्टि उपाध्याय जी, ममता चंद्र जी, जय जय उदय जी, शिव मोहन जी, कंचन जी, बिंदुसार जी, लोकेश शर्मा जी, जुनून ऑफ क्रिएशन जी, सभी लोगों का स्वागत है, अभिनंदन है। मुझे लग रहा है कि आप लोग काफी अच्छा फील कर रहे होंगे। ऐसे क्वेश्चन से आपको एहसास हो गया कि क्वेश्चन का लेवल क्या हो सकता है। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हमने एक बैच लॉन्च किया है TGT, PGT, LT biology का फ्रेश न्यू बैच है। ये हमारा फ्रेश और न्यू बैच है। इस बैच को हमने लास्ट फ्राइडे लॉन्च किया है, मतलब इस बैच को हमने लास्ट फ्राइडे लॉन्च किया है और मंडे से इसमें चार क्लासेस चल, साढ़े नौ बजे आपकी लोअर बॉटनी की क्लास होती है और ग्यारह ग्यारह बज के दस मिनट पर आपकी प्लांट फिजियोलॉजी की क्लास होती है और साढ़े पांच बजे आपकी नॉन कॉर्डेट की क्लास होती है और सात बज के बीस मिनट पर आपकी क्लास होती है GENETICS की। और हम लोगों ने पिछले, पिछले पांच छह दिनों में जो कुछ प्लांट फिजियोलॉजी का पढ़ा था, जो कुछ हमने लोअर बॉटनी का पढ़ा था, हम लोगों ने कल सैटरडे को उसका बेहतरीन रिवीजन किया। और जो हमने नॉन कॉर्डेट में प्रोटोजोआ पढ़ा था, जो GENETICS पढ़ा था, उसका रिवीजन चल रहा है। तो आपकी क्लासेस मंडे टू फ्राइडे होंगी, सैटरडे को रिवीजन का कार्य, और सुबह हम रिवीजन कराएँगे, शाम को आप अपना रिवीजन करेंगे, और संडे में पूरे दिन आप रिवाइज करेंगे, शाम को हम आपका रिवीजन का कार्य कराएँगे। इस तरीके से चार क्लासेस आप तक लगातार पहुँच रही हैं और ये पहुँचती रहेंगी, और सारी क्लासेस लाइव होती हैं, कोई रिकॉर्डेड नहीं होती है। लेकिन अगर आप बिजी रहते हैं, बैच में जुड़ने के बाद जिस टाइम क्लास चलती है आप नहीं देख पाते, तो वो आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में अपने एप्लीकेशन पर मिलेगी, आप उसे सेम डे कंप्लीट कर लेंगे पूरी ईमानदारी के साथ। आप सभी लोग पूरी ईमानदारी के साथ उसे सेम डे कंप्लीट कर लेंगे। ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा। जो लोग क्लास से नहीं जुड़े हैं, सभी लोग क्लास से जुड़ने की कोशिश करें। और आपके एडमिशन की प्रक्रिया रात के एक बजे तक चलती है, तो ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है दोस्तों, रात के एक बजे तक आपके एडमिशन की प्रक्रिया चलती है। आप जब जैसे ही पेमेंट करके स्क्रीनशॉट भेजते हैं, हम आपको दस मिनट के अंदर बैच से जोड़ देते हैं। इसलिए कि आप सभी लोग जानते हैं कि सितंबर में आपका एग्जाम है और उस एग्जाम को देखते हुए हम कोई लेट नहीं करते और फास्ट आपको जोड़ने की कोशिश करते हैं। पैरामेशियम में भोजन ग्रहण की विधि है। पैरामेशियम अपना भोजन किस तरीके से ग्रहण करता है? होलोजोइक, होलोफिटिक, सेप्रोजोइक, एंथोजोइक। जैसे ही आप न्यूट्रिशन सोचते हैं, जैसे ही आप भोजन को ग्रहण करने की बात सोचते हैं, आप फट से आंसर करते हैं कि सर ये तो होलोजोइक होता है और ये क्या करता है, ये फिल्टर फीडर भी होता है, ये पैरामीशियम है। पैरामीशियम होलोजोइक होता है, पैरामीशियम फिल्टर फीडर होता है। और जिनके आंसर गलत हो रहे हैं वो लोग भी रिवीजन करके आया करें। माना कि आप पेड बैच में हैं या नहीं है, लेकिन अगर हम पहले से अनाउंस कर देते हैं तो आपको भी रिवीजन कर लेना चाहिए। रिवीजन करोगे, अच्छा आंसर करोगे। पैरामीशियम में साइक्लोसिस, देखा कितना इंपॉर्टेंट, पैरामीशियम में साइक्लोसिस की परिघटना का संबंध होता है। पैरामीशियम में साइक्लोसिस, पैरामीशियम में cyclosis, in paramecium the phenomena of cyclosis is associated with. Cyclosis का फिनोमेना किससे जुड़ा होता है? आप सभी लोग बताएँगे सर ये जुड़ा होता है डाइजेशन से। कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल जो होती हैं वो साइक्लो, साइकिल के फॉर्म में साइक्लोसिस मूवमेंट करती हैं और डाइजेशन में हेल्प करती हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 43 आपकी स्क्रीन पर। पैरामीशियम की पश्च संकुचनशील रिक्तिका स्पंदन करती है, देखा आया ना, अच्छा question. The posterior contractile vacuole of paramecium pulsate.
Posterior contractile vacuole of paramecium pulsate slower than the anterior vacuole at the same rate as the anterior vacuole, faster than the anterior vacuole, only when the anterior vacuole stops pulsating. तो आपसे बताया था कि जो पोस्टीरियर कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल होती है वो फास्टर होती है एंटीरियर वैक्यूल से, और उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का बेहतरीन आंसर आ रहा होगा सी। जी बहुत अच्छे, very good, excellent. Next question पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 44 आपकी स्क्रीन पर। प्लाज्मोडियम में लघु युग्मक और गुरु युग्मक बनाते हैं, microgametes and macrogametes, microgametes and megagametes in Plasmodium forms. ये दोनों मिलकर के क्या बनाते हैं? ऊसाइट्स बनाते हैं, हेट्रोसिस्ट बनाते हैं, या स्पोरोजोइट बनाते हैं, या जाइगोट बनाते हैं। बताइएगा माइक्रोगैमीट और मेगागैमीट मिलकर के क्या बनाते हैं? तो सब लोग जानते हैं, बच्चा बच्चा जानता है कि जब दोनों गैमीट मिलते हैं तो जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। जब दोनों गैमीट मिलते हैं तो जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, और पूरा यकीन पूरा भरोसा है कि आप सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा जाइगोट्स। क्या आ रहा है? Zygote is the right answer. निम्न में से किस स्थान पर मलेरिया परजीवी के उकाइनिड्स, याद रखिएगा किस स्थान पर मलेरिया परजीवी के उकाइनिड्स बनते हैं, उकाइनिड्स अवस्था पाई जाती है। याद रखिएगा जब जाइगोट का फॉर्मेशन होता है दोस्तों तो यही जाइगोट किसमें चेंज होता है? उकाइनिड्स में। किसमें? यही जाइगोट जो होता है उकाइनिड्स अवस्था में चेंज होता है, उकाइनिड स्टेज में चेंज होता है। जब ये उकाइनिड स्टेज में चेंज होता है तो ये कहां होता है? तो आप बताएंगे सर स्टमक ऑफ मॉस्किटो, ये मॉस्किटो के स्टमक में होता है। कहां होता है? इस स्टमक ऑफ फीमेल मॉस्किटो। जी कहां होता है? ये होता है स्टमक ऑफ मॉस्किटो, क्योंकि जाइगोट के बाद बन रहा है, तो जब जाइगोट के बाद बन रहा है तो जाइगोट कहां बनता है? जाइगोट बनता है stomach of Anopheles, female Anopheles. Gametocyte बनते हैं। गैमिटोसाइट कहां बन गए? गैमिटोसाइट बन गए ह्यूमन ब्लड के आरबीसी में। जब आरबीसी में गैमिटोसाइट बन गए तो आरबीसी से गैमिटोसाइट जो होते हैं कहां जाते हैं? जब मच्छर काटता है तो मच्छर के माउथ में जाते हैं, आमाशय में चले जाते हैं, और आमाशय में गैमीट बनाते हैं, गैमीट फर्टिलाइजेशन करता है, जाइगोट बनता है। तो ये कहां बनता है? मच्छर के आमाशय में। नेक्स्ट क्वेश्चन 46, प्लाज्मोडियम वाइवैक्स के संक्रामक चरण को कहा जाता है। प्लाज्मोडियम वाइवैक्स के संक्रामक या the infective stage of Plasmodium vivax, Is known as infective stage of Plasmodium vivax is known as. Plasmodium vivax की इन्फेक्टिव स्टेज क्या कहलाती है? बच्चा बच्चा जानता है, sporozoite is the right answer. और उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा, sporozoite is the right answer. Good, उम्मीद करता हूं सभी लोगों का यहां तक का मामला बिल्कुल क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 47 आपकी स्क्रीन पर। मानव के लिए प्लाज्मोडियम की संक्रमण प्रावस्था कौन सी है? कौन सी मानव के लिए संक्रमण प्रावस्था है? Which one of the following is infective stage of Plasmodium for man? तो आप सभी का आंसर आ रहा होगा sporozoite is the right answer. Sporozoite is the right answer. और सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 48, प्लाज्मोडियम की कौन सी अवस्था? ये कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है, लेकिन कभी गड़बड़ मत करिएगा कि दिमाग लगाएं कि साइजॉन्ट होती है क्या, ट्रोफोजोइट तो नहीं होती, मीरोजोइट तो नहीं होती, पीटेंगे भी। Sporozoite is the right answer. Next question, syzygy अवस्था मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। ये सीजीजी अवस्था मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके जानने के लिए। बताइएगा सीजीजी अवस्था किसमें पाई जाती है? अच्छा क्वेश्चन है और आप सभी लोगों को जानते रहना है। सीजीजी अवस्था किसमें पाई जाती है? जी उम्मीद करता हूं सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा ग्रीगैरिना। क्या आंसर आ रहा होगा? ग्रीगैरिना। एक प्रोटोजोवन होता है ग्रीगैरिना, इसमें वयस्क अवस्था होती है, इसमें वयस्क अवस्था होती है, इसमें एडल्ट स्टेज होती है और इसके एडल्ट स्टेज में क्या बनता है? ट्रोफोजोइट बनता है। क्या बनता है? ट्रोफोजोइट। ये ट्रोफोजोइट बनते हैं। और जब when two trophozoite joined, when two trophozoite joined, जब दो ट्रोफोजोइट जुड़ जाते हैं, या व्हेन टू ट्रोफोजोइट ज्वाइंड, जब ये दोनों ट्रोफोजोइट जो होते हैं जुड़ जाते हैं, संयुग्मन करते हैं, ज्वाइंट, जब ये जुड़ जाते हैं या ज्वाइंट होते हैं, जब ये ज्वाइंट होते हैं टू ट्रोफोजोइट, तो उस अवस्था को बोलते हैं साइजीजी अवस्था। क्या बोलते हैं? साइजीजी अवस्था। और ये साइजीजी अवस्था फिर बाद में चेंज हो जाती है गैमोंट अवस्था, गैमोंट स्टेज। तो कभी आपसे गैमोंट स्टेज भी पूछे तब भी आप बताएंगे ये किसमें पाई जाती है, ग्रीगैरिना में। कभी आपसे पूछे कि क्या होता है, क्या होता है साइजीजी अवस्था, तो आप बताएंगे it is the ज्वाइनिंग ऑफ, या आप बताएंगे it is the mixing of two trophozoites. जब दो ट्रोफोजोइट्स जुड़ते हैं तो साइजीजी अवस्था बनती है। जब दो ट्रोफोजोइट्स जुड़ते हैं तो साइजीजी अवस्था बनती है, और साइजीजी अवस्था चेंज हो जाती है किसमें? गैमोंट स्टेज में। याद रखना, कभी क्वेश्चन पूछे गैमोंट स्टेज किसमें पाई जाती है, तब आपका भी आंसर आएगा कि ग्रीगेरिना में पाई जाती है। क्लियर? थंब अप करके इशारा करें और बताने की कोशिश करें सभी लोग। Clear to all? और जो लोग क्लास में देर से जुड़े हैं सभी लोग लाइक की बटन को प्रेस करें और अपने लाइक को 500 के पार करें। Don't let. जी जी, गैमोंट अवस्था भी याद रखिएगा। जी, उम्मीद करता हूं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की क्लियर। जी, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 50 आपकी स्क्रीन पर। मनुष्य में निद्रा रोग का कारण क्या है? मनुष्य में sleeping sickness is in man is the cause of sleeping sickness. मनुष्य में निद्रा रोग का कारण क्या है? Trypanosoma, Leishmania, Plasmodium and amoeba. उम्मीद करता हूं सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा कि इसमें क्या मुख्य कारण है, तो आप सभी का आंसर आ रहा है ट्रिपैनोसोमा। जी, बिना सोचे आंसर है ट्रिपैनोसोमा। किससे फैलता है? तो आप बताएंगे सीसी फ्लाई से। किससे फैलता है? सीसी फ्लाई से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। ग्लो ग्लोसिना पैल्पेलिस किसका जंतु वैज्ञानिक नाम है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी लोगों का आंसर आएगा। ग्लोसिना पल्पेलिस किसका जूलॉजिकल नेम है? अभी आपने देखा था फ्लीबोटस, ये किसका था? फ्लीबोटाइमस, ये फ्लीबोटाइमस था आपका सैंड फ्लाई का। लेकिन पूछा है ग्लोसिना पाल्पेलिस ये किसका है? आंसर आएगा सीसी फ्लाई का। किसका है? ग्लोसिना पाल्पेलिस, ये नाम है सीसी फ्लाई का। किसका नाम है? सीसी फ्लाई का। कभी कोई आपसे पूछे, कभी कोई आपसे पूछे सैंड फ्लाई का नाम क्या होता है, तो आप सभी का आंसर उम्मीद करता हूं आएगा कि सैंड फ्लाई का नाम होता है फ्लीबोटाइमस, कि फ्लीबोटाइमस सभी का आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्लोसिना पल्पेलिस किसका वाहक है? ये किसका वाहक है? कौन सी बीमारी फैलाता है? ग्लोसिना पल्पेलिस, उम्मीद करता हूं इसके नाम से आपको पता चल रहा है कि पल्पेलिस ये व्यक्ति को सोने नहीं देता। कौन सी बीमारी फैलाता है? Sleeping sickness. Sleeping sickness is the right answer for all. और उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का बेहतरीन आंसर आ रहा होगा। जो लोग क्लास में देर से जुड़े हैं सभी लोग लाइक की बटन को प्रेस करेंगे और अपने लाइक को 500 के पार करेंगे। Newton's third law never forget.
सूची एक को सूची दो से सुमेलित करें, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करें और सही आंसर टिक करें। डेंगू बुखार, हाथी पांव, काला आजार, निद्रा रोग किससे किससे होने वाली बीमारी है? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग जानते हैं कि निद्रा रोग किससे होती है, या डेंगू रोग किससे होता है, या हाथी पांव किससे होता है, या काला आजार किससे होता है। हमें पूरा यकीन है कि आप सभी लोगों का बेहतरीन आंसर आएगा और आंसर देने की कोशिश करिएगा। जी, आंसर आना शुरू हो गया है बी, निद्रा रोग। जैसे ही बात आती है स्लीपिंग सिकनेस की, सभी लोगों को कौन याद आता है? स्लीपिंग सिकनेस में याद आता है ग्लोसिना, काला आजार में याद आता है फ्लीबोटाइमस, फ्लीबोटाइमस मतलब सी का वन और डी का थ्री, सी का वन और डी का थ्री, क्लियर, एक ही में ऑप्शन है। और देखिए डेंगू बुखार क्यूलेक्स से फैलता है और हाथी पाव एडीज एजिप्टियाई से फैलता है। तो डी का क्या हो जाएगा? डी का आप लोगों का डी का थ्री हो गया, सही है, सी का वन हो गया, बी का फोर हो गया, ए का टू, ए का टू, देखिएगा ए का टू, ए का टू। डेंगू जो होता है वो किससे होता है? तो आप बताएंगे सर डेंगू जो होता है वो होता है आपके एडीज से, और जो हाथी पांव है ये क्यूलक्स फैटिगन से होता है। तो यहां पर क्लियर करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा बी। और जितने लोगों ने बी आंसर किया है सभी लोगों के आंसर हंड्रेड परसेंट करेक्ट हैं। जी, डेंगू एडीज एजिप्टियाई से होता है, बिल्कुल सही जी, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तो वही का इंग्लिश वर्जन है। कुंचनशील रिक्तिका पाई जाती है, contractile vacuole is present in, इसमें से किसमें कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल पाई जाती है? अमीबा में, युगलिना में, पैरामीशियम में। बताने की कोशिश करिएगा, contractile vacuole is found in. हाँ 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 हाँ, आफ्ताब खान जी क्लियर, फटाफट बताने की कोशिश करिएगा। तो पता चला कि सर इसका सभी आंसर सही होगा, क्योंकि अमीबा में पाई जाती है कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल, पैरामीशियम में दो दो पाई जाती है, एंटीरियर और पोस्टीरियर, युगलिना में भी पाई जाती है। इसका मतलब ऑल the above. किसमें नहीं पाई जाती है तो सब लोग कमेंट कर सकते हैं कि एंट अमीबा में। विखंडन जो प्रजनन की एक विधि है, सामान्यतः निम्न में से किसमें पाई जाती है? Fission, a method of reproduction is commonly found in protozoan, helminthes, annelids, all of them. बताने की कोशिश करिएगा और उम्मीद करता हूं सभी लोगों का बिल्कुल सही आंसर आएगा, सभी लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा और बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योरिटी का आंसर आएगा। तो दोस्तों ये सेक्शन था आपके प्रोटोजोआ के प्रश्नों का। यहां से हम लोगों ने प्रोटोजोआ के प्रश्न को सॉल्व किया। अब आगे चलेंगे तो हम लोग देखेंगे GENETICS के प्रश्न को। अब आपका सेशन शुरू होता है GENETICS का। GENETICS का सेशन शुरू होता है।
PROTOZOA में आप लोगों ने कैसा फील किया? आपने PROTOZOA को पढ़ने के बाद, रिवीजन करने के बाद आपको कैसा फील हो रहा है? एक बार अच्छा फील कर रहे हैं तो थंब अप करके इशारा करें फटाफट, डोंट लेट। जी उदय यादव जी, के के प्रजापति जी और ऋषु कुमारी जी, रागनी गौतम जी, कुमारी योगिता जी, विनय मैनी जी, बहुत अच्छे, वेरी गुड। बिंदुसार जी, अशोक जी, शालिनी जी, सलोनी गुप्ता जी, ऋचा सक्सेना जी, जी बहुत अच्छे, वेरी गुड। अब हम लोग शुरू करते हैं। आपके थंब अप देख करके ऐसा लगता है कि आप सभी लोगों ने रिवीजन का पूरा फायदा उठाया। इसी तरीके से हम चाहते हैं कि एग्जाम तक आपका कार्यक्रम चलता रहे, आप पाँच दिन क्लासेस को कंटिन्यू करें, उसके बाद रिवीजन का कार्य करें। जितने सेक्शन आप इस तरह से करते हुए चलेंगे मेरे साथ, हम उम्मीद करते हैं कि एग्जामिनेशन में कभी भी कोई गड़बड़ नहीं होगी, अच्छा होगा, बेहतर होगा। इससे भी अलग क्वेश्चन आएँगे। ये तो आपका पहला सेशन है इसलिए ऐसा क्वेश्चन है, उसके बाद और क्वेश्चन का सीरीज शुरू होगा। देखिए, मेंडल ने किसके सिद्धांत का प्रतिपादन नहीं किया था? Which of the following principle was not proposed by Mendel? Mendel द्वारा किसका और ज्यादा प्रिंस, कौन सा प्रिंसिपल था जिसे मेंडल ने प्रपोज नहीं किया था? उम्मीद करता हूँ आप सभी का आंसर आ रहा होगा। मेंडल बाबा ने लिंकेज को प्रदर्शित नहीं किया था। मेंडल बाबा ने लिंकेज के बारे में नहीं बताया था, हम सभी लोग जानते हैं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? A is the right answer. Next question पर चलते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने की कोशिश करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने की कोशिश करिएगा और उम्मीद करता हूँ कि सभी लोगों का बिल्कुल बेहतरीन आंसर आएगा। टेल मी फास्ट, सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा और उम्मीद करता हूँ कि सभी लोगों का बेहतरीन आंसर आएगा। मेंडल ने अपने in formulating the well established law of inheritance, देखिएगा, in formulating the well established law of inheritance Mendel has used which of the following organism? Mendel ने कौन से ऑर्गेनिज्म को यूज किया था? बच्चों वाला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, और उम्मीद करता हूँ आप सभी का आंसर आ रहा होगा। Garden pea is the right answer. कौन सा राइट आंसर है? Garden pea is the right answer. और आप में से जितने लोगों ने आंसर किया है सभी लोगों का आंसर हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। क्या हो जाएगा? Garden pea is the right answer. Next question, important question आपकी स्क्रीन पर, किसको आनुवंशिकी का जनक कहा जाता है? Who known as father of genetics? G J Mendel को या जे जी मेंडल को या जे जे मेंडल को या नन ऑफ दिस? किसको कहा जाता है? थोड़ा सा एक बार याद करिएगा कि किसको फादर ऑफ GENETICS कहा जाता है, और उम्मीद करता हूँ कि सभी का आंसर आ रहा होगा। जी जे मेंडल को कहा जाता है। किसको कहा जाता है दोस्तों? G J Mendel is the right answer, और सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। G J Mendel is the right answer.
डन सभी लोगों का? जी नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर आपकी स्क्रीन पर। मेंडल का जन्म किस देश में हुआ था? Mendel was born in, Mendel कहां पैदा हुए थे? रूस में, ऑस्ट्रिया में, ब्रिटेन में, इनमें से कोई नहीं। मेंडल कहां पैदा हुए थे? मेंडल का जन्म किस देश में हुआ था? आप सभी का आंसर आएगा ऑस्ट्रिया में हुआ था। मेंडल का जन्म कहां हुआ था? मेंडल का जन्म ऑस्ट्रिया में हुआ था। और लगभग सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट आ रहा होगा। जी बिल्कुल correct, no doubt. Next question पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी स्क्रीन पर। मेंडल के दूसरे नियम स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम दर्शाया जाता है। Mendel second law of independent assortment, Mendel का जो दूसरा नियम था, मेंडल का second law, law of independent assortment can be demonstrated by, किसके द्वारा डिमॉन्स्ट्रेट किया गया था? Law of independent assortment, di hybrid cross. Ji ji, law of dominance और लॉ ऑफ सेग्रीगेशन ये मोनो हाइब्रिड क्रॉस पर थे, जबकि मेंडल का लॉ था जिसे लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट के नाम से जानते हैं, उसे हम लोग कहते हैं, ये किस पर आधारित था? ये डाई हाइब्रिड क्रॉस पर आधारित था। Mendel's law of independent is based on di hybrid cross. लेकिन अगर पूछे कि लॉ ऑफ सेग्रीगेशन या लॉ ऑफ डोमिनेंस ये किस पर आधारित था, तो आपका आंसर आएगा मोनो हाइब्रिड क्रॉस पर आधारित था। Next question, question number six, Mendel का Mendel's law of independent assortment was proved by, किसके द्वारा यह प्रूफ किया गया था? नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, और उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा। जी जुनून ऑफ क्रिएशन जी, विनीत कुमार जोशी जी, राजीव कुमार जी, दिनकर मौर्य जी, संजय कुमार जी, ऋचा सक्सेना जी, अनुकृति सिंह जी, त्रिशा यादव जी, अं, अं, अंकिता मौर्य जी, जी सभी लोगों का स्वागत है। नवीन कुमार जी, शिल्पी जी, जी मुकेश कुमार जी, राम बाबू जी, जुनून ऑफ क्रिएशन जी, सभी लोगों का स्वागत है। इसका भी सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? ये डाई हाइब्रिड क्रॉस पर आधारित था। किस पर आधारित था? डाई हाइब्रिड क्रॉस पर आधारित था। अपने द्विगुण प्रसंस्करण प्रयोग के लिए मेंडल ने कौन से बीज चुने थे? For di hybrid cross which type of seed was chosen by Mendel? Di hybrid cross के लिए किस तरह के सीड को मेंडल ने चूज किया था? किस तरह के सीड को मेंडल ने चूज किया था? Round green and wrinkled yellow, round yellow and wrinkled green, round red and wrinkled yellow, none of the above. और उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट आ रहा होगा। राउंड Round yellow and wrinkled green is the right answer. कौन सा सही आंसर हो जाएगा? Round yellow and wrinkled green is the right answer. और सभी लोगों का लगभग लगभग सही आंसर आ रहा होगा, बिल्कुल correct. Next question, question number eight आपकी स्क्रीन पर। The phenotypic ratio of monohybrid cross, the phenotypic ratio of monohybrid cross, monohybrid cross का फिनोटिपिक रेशियो क्या होगा? हमने सिखाया था, हमने समझाया था, ट्रिक भी बताई थी और उम्मीद करते हैं कि सभी लोगों को ट्रिक बेहतरीन तरीके से याद होगी और सबका आंसर बिल्कुल सही आना चाहिए कि फिनोटिपिक रेशियो क्या होगा। अगर आपसे पूछा जाए कि फिनोटिपिक रेशियो क्या होगा तो आप सभी का आंसर आना चाहिए sir phenotypic ratio three is to one होगा। और हमने समझाया है, कितनी बार समझाया है और बेहतरीन तरीके से बताया है। एकदम बेहतर तरीके से याद करिएगा कि जब आपसे पूछे मोनोहाइब्रिड, क्या पूछे? मोनोहाइब्रिड, मोनोहाइब्रिड क्रॉस का आपसे पूछे कि फिनोटिपिक रेशियो क्या होगा, तो बहुत आसान सा फार्मूला है। क्या फार्मूला था? थ्री इज टू वन की power N, three is to one की पावर एन। हमने क्या बताया था? जब मोनोहाइब्रिड पूछे तो three is to three is to one की पावर एन। मोनोहाइब्रिड पूछा मतलब एक पूछा, एक पूछा मतलब थ्री अनुपात वन की पावर वन। अब इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा? Three is to one. Answer क्या हो जाएगा? Three is to one. अगर यही आपसे डाई हाइब्रिड क्रॉस पूछा होता, क्या पूछा होता? डाई हाइब्रिड पूछा होता तो डाई हाइब्रिड का मतलब टू, तो आप फार्मूला, फार्मूला लिखते थ्री इज टू वन की पावर टू, फिर आप करते थ्री इज टू वन गुणे three is to one, answer आता तीन में तीन से गुणा करते नौ, फिर यहाँ गुणा करते थ्री वन जा थ्री, फिर यहाँ गुणा करते वन थ्री जा थ्री, फिर वन से गुणा करते वन वन जा वन। तो अगर डाई हाइब्रिड क्रॉस का पूछता कि फिनोटिपिक रेशियो क्या होगा तो nine is to three is to three is to one. अगर पूछता मोनोहाइब्रिड का, मोनोहाइब्रिड का अगर पूछता, क्या पूछता कि फिनोटिपिक रेशियो क्या है, तो आपका आ गया ये है। डाई हाइब्रिड का पूछता तो ये है। अब यही सेम कंडीशन बताया था जीनोटिपिक रेशियो का। अगर आपसे जीनोटिपिक रेशियो पूछे तो फार्मूला है one is to two is to one की पावर एन। अगर मोनोहाइब्रिड पूछेगा तो one is to two is to one की पावर वन। जब वन से गुणा करेंगे तो कितना आएगा, तो आप बताएँगे कुछ गुणा नहीं होगा, इसका आंसर आएगा कि फिनोटिपिक रेशियो कितना होता है one two is to one. अगर डाई हाइब्रिड क्रॉस का पूछता फिनोटिपिक रेशियो क्या होगा, आप लिखते one is to two is to one की पावर टू, एक दो वन गुणे वन पॉइंट टू इंटू वन, दोनों को गुणा कर देते, जितना आता डाई हाइब्रिड का फिनोटिपिक रेशियो आ जाता। और उम्मीद करते हैं यहाँ तक की बातें सभी लोगों को क्लियर। स्वर्णलता जी, अरे सुमन लत, स्वर्ण लता जी, जब तक सिलेक्शन नहीं हो जाएगा हम बंद नहीं कर देंगे, डोंट वरी। कहां जा रही हैं आप? नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्सओ क्रोमोसोम असामान्य है, एक्सओ क्रोमोसोम एबनॉर्मलिटी इज, बताने की कोशिश करिएगा। एक्सओ, ये XO chromosome abnormality is, XO chromosome abnormality किसमें देखी जाती है? बताने की कोशिश करिएगा। आप सभी लोग जानते हैं क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है, 44 ऑटोसोम होते हैं और एक्स एक्स सेक्स क्रोमोसोम होते हैं या एक्स वाई होते हैं। तो हमारे क्रोमोसोम की संख्या कितनी हो जाती है? हमारे क्रोमोसोम की संख्या हो जाती है 46। अगर हमारा आंकड़ा लिखा रहे 41 plus X plus X, 41 A, 44 A मतलब 44 ऑटोसोम है और ये सेक्स क्रोमोसोम है। तो कोई फीमेल होती है तो उसमें क्रोमोसोम की संख्या इतनी होती है, कोई मेल होता है तो उसमें होता है 44 ए प्लस एक्स वाई। ये कौन है? ये मेल है। ये कौन है? मेल है। समझने की कोशिश करिएगा। अब आपसे कह रहा है कि आपके पास फार्मूला है 44 ए प्लस एक्स जीरो, ये क्या है? ये जीरो है, मतलब इसमें एक क्रोमोसोम कम है। कौन सा क्रोमोसोम कम है? एक्स कम है, मतलब लोगों में होते हैं 46 और इसमें कितना है? इसमें है 45। एक क्रोमोसोम क्या हो गया है? टर्न कर गया है। टर्न बोले तो कम हो गया है। जब एक क्रोमोसोम कम हो जाएगा तो कौन सा सिंड्रोम हो जाएगा? आप बताएंगे सर टर्नर सिंड्रोम हो जाएगा। और कलाम साहब में एक क्रोमोसोम ज्यादा था, इसलिए क्लाइनफेल्टर में 46 की जगह पर 47 हो जाते हैं और टर्नर में एक कम हो जाते हैं। और जब टर्नर में एक कम हो जाते हैं तो उसे कहते हैं टर्नर सिंड्रोम। ये महिलाओं में होने वाली बीमारी है। ये क-, टर्नर सिंड्रोम किसमें होती है? ये पुरुषों की बीमारी नहीं है, ये महिलाओं की बीमारी है। जबकि जो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम होता है, कलाम साहब क्या थे? कलाम साहब पुरुष थे, तो वो पुरुषों में होने वाली बीमारी है। जी मंजू जी, डाउन में एक ज्यादा हो जाता है, क्लाइनफेल्टर में भी एक ज्यादा हो जाता है, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इसका क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा टर्नर सिंड्रोम। क्लियर? सभी लोगों को बताने की कोशिश करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, देखिए टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या होती है। टर्नर सिंड्रोम में सूत्रों की संख्या कितनी होती है? 46, 45, 47 या 48? उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा 45। जी ओके, उम्मीद करता हूं कि यहां तक का मामला आप सभी लोगों का क्लियर। जी हाँ, एक और अच्छी बात है, अगर कभी पूछे कि टर्नर सिंड्रोम में क्या होता है, 44A प्लस एक्स जीरो हो जाता है। जब एक्स जीरो हो जाता है तो इसमें बार बॉडी एब्सेंट हो जाती है। बार बॉडी, कभी आपसे पूछे कि बार बॉडी एब्सेंट किसमें होती है, तो आपका आंसर आएगा सर बार बॉडी एब्सेंट होती है टर्नर सिंड्रोम में। लेकिन एक व्यक्ति है उसको क्या हो गया है, 44A प्लस 44, एक, एक व्यक्ति है उसको क्या हो गया है, देखिएगा, एक व्यक्ति है उसको हो गया है 44A प्लस 44A प्लस एक्स एक्स वाई। अब इसमें क्या हुआ, अब इसमें एक्स एक्स तो है ही है, एक वाई एक्स्ट्रा है, इसे बोलते हैं क्या, इसे बोलते हैं कल्लू कालिया। क्या बोलते हैं, कल्लू कालिया। इसका एक क्रोमोसोम बढ़ गया है, जब बढ़ गया तो क्रोमोसोम कितने हो गए, 47। ये कल्लू कालिया कौन है, ये कल्लू कालिया है क्लाइनफेल्टर, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम है, ये कल्लू कालिया के नाम से जाना जाता है। अब पूछता है इसमें बार बॉडी कितने होते हैं, आप कहेंगे सर 1 होते हैं, एक बार बॉडी होती है। तो कल्लू कालिया में एक बार बॉडी होती है और इसमें नो बार बॉडी, इसमें कोई बार बॉडी नहीं होती क्योंकि ये जीरो हो गया है। क्या हो गया है, जीरो हो गया है। क्या हो गया है, जीरो हो गया है। और इसमें जो बार बॉडी होती है, समझिएगा, ये इसको कल्लू कालिया को जो बार बॉडी है, तो कल्लू कालिया को क्या हो जाता है, इसको ब्रेस्ट निकल आता है, इसको महिलाओं की तरह ब्रेस्ट आ जाता है, जिसे गायनेकोमैस्टिया कहते हैं। आपसे कई बार क्वेश्चन पूछा है कि गायनेकोमैस्टिया किस सिंड्रोम वाले व्यक्ति में होता है, तो आप बताएंगे क्लाइनफेल्टर। क्लियर? तो यहां से याद कर लेना कि मतलब गायनेकोमैस्टिया क्लाइनफेल्टर, क्लाइनफेल्टर पुरुषों की बीमारी, क्रोमोसोम नंबर 47, बॉर बॉडी संख्या 1, टर्नर सिंड्रोम महिला की बीमारी, क्रोमोसोम नंबर 45, आंकड़े एक्स जीरो, बार बॉडी की संख्या 0। क्लियर? एक बार थंब अप करके बताने की कोशिश करिएगा, क्लियर टू ऑल और नॉट, टेल मी फास्ट। और उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों को क्लियर। जी डन, सभी लोग थंब अप करें और जो लोग क्लास में लेट से जुड़े हैं सभी लोग क्लास में लाइक की बटन को प्रेस करें। और मुझे दिख रहा है कि आप लोग 500 के ऊपर चल रहे हैं लाइक में। डन, बहुत अच्छे, वेरी गुड, एक्सीलेंट। जी समझ में आया? भावी शिक्षिका नेहा सिंह चौहान जी स्वागत है, दिव्या सिंह जी, ऋचा सक्सेना जी, उपासना चौहान जी, अनुकृति सिंह जी, चांदनी गुप्ता जी, बिंदुसार जी, मुकेश कुमार जी, विनीत कुमार जी। उम्मीद करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और बेहतरीन तरीके से अपना रिवीजन कर रहे होंगे। GENETICS के क्वेश्चन आप लोगों को कैसे लग रहे हैं बताने की कोशिश करिएगा। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमने एक बैच लॉन्च किया है, फ्रेश न्यू बैच, और इस फ्रेश न्यू बैच में आपकी क्लासेस डेली तीन मिल रही, चार मिल रही हैं। साढ़े नौ बजे LOWER_BOTANY की, ग्यारह बज के दस मिनट पर आपकी प्लांट फिजियोलॉजी की, पांच बज के तीस मिनट पर आपको क्लासेस मिल रही हैं नॉन कॉर्डेट की, और सात बज के बीस मिनट पर आपको क्लास मिल रही है GENETICS की। और सारी क्लासेस आपको लाइव चलाई जा रही हैं और सारी क्लासेस का पीडीएफ नोट्स आपको प्रोवाइड किया जा रहा है और सारी क्लासेस का रिवीजन का कार्य भी सैटरडे और संडे में कराया जा रहा है। उम्मीद करते हैं कि इतनी बातें आप सभी लोगों को पता है और सभी लोग बेहतर तरीके से जानते हैं। जो लोग अभी तक किसी कारणवश एडमिशन की प्रक्रिया नहीं पूरी किए हैं वो सभी लोग एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा करें और क्लासेस को शीघ्र जुड़ें। अदरवाइज आप सभी को पता है एग्जाम सितंबर में होना है और कहीं और पहले हो गया तो you know what will happen. तो इस नंबर पर संपर्क करें और एडमिशन की प्रक्रिया एक बजे रात तक चलती है, याद रखिएगा एक बजे रात तक आपके एडमिशन की प्रक्रिया चलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टर्नर सिंड्रोम का लक्षण है, बताने की कोशिश करिएगा दोस्तों, टर्नर सिंड्रोम का लक्षण क्या है? और मुझे पूरी तरीके से उम्मीद है कि आप सभी लोगों का बेहतरीन आंसर आ रहा होगा। क्रिंजल सिंह जी, अभिषेक जी, बहुत अच्छे, वेरी गुड। GENETICS के कंटिन्यू करें, बिल्कुल GENETICS के क्वेश्चन जी बहुत अच्छे, वेरी गुड। टर्नर सिंड्रोम का लक्षण है, सभी लोगों के आंसर आ रहे होंगे। टर्नर सिंड्रोम का क्या लक्षण है, तो सभी लोग आंसर कर रहे होंगे। एक्स ओ विषमजात, एक्स ओ हेटेरोक्रोमोसोम्स, या कोई आंसर कर दे रहा है एक्स एक्स ओ, कोई ऐसा तो नहीं है जो एक्स एक्स ओ आंसर कर रहा हो। जी बहुत अच्छे, वेरी गुड, एक्सीलेंट। कुछ लोग तो आप सब कुछ लिख देंगे, कुछ क्या लिखना चाह रहे हैं पता है, कुछ लिख रहे हैं कि सर एक्स ओ 45 फीमेल में होता है, और उसके आगे लिखना चाह रहे हैं सर इसमें बार बॉडी एब्सेंट होती है, और आगे लिखना चाह रहे होंगे और बताना चाह रहे होंगे। बहुत अच्छे, वेरी गुड, अच्छी बात है। मानव में पाई जाने वाली, पढ़िए और आंसर करिए, देखते हैं आप में से कितने लोग बेहतरीन आंसर करते हैं। पढ़िए और आंसर करिए, सभी लोग पढ़ें और सभी लोग आंसर करें, देखते हैं आप लोगों में से कौन लोग हैं जो इसका बेहतर आंसर करते हैं। बताने की कोशिश करिएगा, फास्ट एंड फास्ट। जी दोस्तों फटाफट बताइएगा, और उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों के बिल्कुल सही आंसर आएँगे।
और लगभग लगभग लोगों के सही आंसर आ रहे हैं, लगभग लगभग लोगों के सही आंसर आ रहे हैं, बताने की कोशिश करिएगा जी। बारह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, और सभी के आंसर आ रहे हैं वन एक्स क्रोमोसोम। कौन से आंसर आ रहे हैं? One X chromosome is the right answer. सभी लोगों के आंसर आ रहे हैं one X chromosome is the right answer. Next question पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपकी स्क्रीन पर। मनुष्य में लिंग गुणसूत्र होते हैं। In humans the sex chromosomes are, human में सेक्स क्रोमोसोम होते हैं X Y, X X, A और बी दोनों, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताने की कोशिश करिएगा और उम्मीद करता हूं सभी लोगों के आंसर आ रहे होंगे both A and B is the right answer. और उम्मीद करता हूं सभी के आंसर आ रहे होंगे both A and B. Next question fourteen number question, मनुष्य में शिशु लिंग निर्धारण निर्भर करता है। अच्छा क्वेश्चन है, sex determination in human baby is depends on, किस पर डिपेंड करता है? सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा, सेक्स डिटर्मिनेशन किस पर निर्भर करता है? और उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों के आंसर आएंगे, किस पर निर्भर करता है, बताने की कोशिश करिएगा दोस्तों। Most most important, most most important. और सभी लोगों का लगभग सही आंसर आ रहा है टाइप ऑफ स्पर्म पर। किस पर निर्भर करता है? टाइप ऑफ स्पर्म पर निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मनुष्य के शुक्राणु में कितने लिंग गुणसूत्र पाए जाते हैं? How many sex chromosomes are present in human sperm? Human के स्पर्म में कितने लिंग गुणसूत्र सेक्स क्रोमोसोम पाए जाते हैं? वन, टू, फोर्टी फोर या फोर्टी सिक्स? तो उम्मीद करता हूं सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा one is the right answer. जितने लोग आंसर कर रहे होंगे वन, सभी लोगों का लगभग लगभग बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा होगा, one is the right answer. और जो लोग टिक कर रहे होंगे टू, इनका आंसर गलत हो जा रहा है। संभालने की कोशिश करिएगा। यहां पूछा है how many sex chromosomes are present in human sperm. Human के स्पर्म में पूछा है, इसका मतलब वाई क्रोमोसोम की बात हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन नंबर, त्रिक एक सूत्री के लिए गुणसूत्र हैं। The formula for triple monosomic is, triple monosomic का फार्मूला क्या है? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। जब आपसे पूछा जाए मोनोसोमिक का फार्मूला क्या है तो आपका आंसर आता है मोनोसोमिक का फार्मूला है टू एन माइनस वन। जब आपसे पूछा जाए कि डाइसोनिक, डाइसोमिक का मतलब डबल मोनोसोमिक का क्या फार्मूला है तो आप बताते हैं two N minus one minus one. जब आपसे पूछा जाए ट्रिपल मोनोसोमिक का क्या फार्मूला होता है, two N minus one minus one minus one, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Two N minus one minus one minus one. उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का यहां तक का बेहतरीन आंसर चल रहा होगा। जी बहुत अच्छे, वेरी गुड, एक्सीलेंट। सभी लोग याद करिए, जब आपसे मोनोसोमिक पूछेगा तो टू एन माइनस वन, जब डबल मोनोसोमिक पूछेगा तो two N minus one minus one, और जब आपसे ट्रिपल मोनोसोमिक पूछेगा तो two N minus one minus one minus one. उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें क्लियर। द्विगुणित जीव जिसमें एक जोड़े का गुणसूत्र नहीं है, आसान सा क्वेश्चन बताने की कोशिश करिएगा। Diploid organism having one chromosome of a single pair missing, that is two N minus one. अब two N minus one situation क्या होती है? आप सभी का आंसर आ रहा होगा monosomic is the right answer. जी उम्मीद करते हैं सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा monosomic is the right answer. जी बहुत अच्छे, very good, excellent. Next question, question number 18 आपकी स्क्रीन पर। Barr bodies are absent in, Barr bodies किसमें एब्सेंट होती हैं? Barr bodies are absent in Klinefelter syndrome, Turner syndrome, मानव फीमेल या ए तथा बी। और उम्मीद करता हूं सभी का आंसर आ रहा होगा कि Barr body is absent in, किसमें एब्सेंट होती हैं, और सभी लोग आंसर कर रहे होंगे Turner syndrome is the right answer. जी लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा है, Turner syndrome is the right answer. बहुत अच्छे, very good, excellent. Next question पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 19 क्वेश्चन देखिए, जैसे ही नाम पढ़ने में आए एडवर्ड सिंड्रोम, जैसे ही पढ़ने में आए एडवर्ड सिंड्रोम एक ऐसी अपसामान्यता है जिससे मानसिक हीनता हो जाती है, जो होती है इस गुणसूत्र के एकाधिसूत्रता के कारण। Edward syndrome is an abnormality leading to mental deficiency caused by trisomy of chromosome number. जब कभी एडवर्ड सिंड्रोम का नाम आए तो एडवर्ड कितने साल का है? 18 साल का। और याद रखिएगा इसका क्रोमोसोम नंबर क्या हो जाएगा? 18 is the right answer. Chromosome number क्या हो जाएगा? 18 is the right answer. और उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा 18 is the right answer. Next question पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 20। अच्छा क्वेश्चन बताने की कोशिश करिएगा। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में बार बॉडी की संख्या होती है। सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में बार बॉडी की संख्या होती है। और उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का बेहतरीन आंसर आएगा कि बार बॉडी की संख्या कितनी होती है, वन होती है। और आप में से लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा कि बार बॉडी की संख्या कितनी होती है दोस्तों, तो आप बताएंगे सर वन होती है। कितनी होती है? वन होती है। Most most important, Barr body की संख्या कितनी होती है? वन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले आप सभी लोग जानते रहें कि TGT, PGT, LT biology का नया batch exam oriented batch launch किया गया है और इस बैच में एग्जाम ओरिएंटेड बैच लॉन्च किया गया है और इस बैच में रेगुलर आपको चार क्लासेस प्रोवाइड की जा रही हैं, जो कि सारी क्लासेस लाइव होती हैं और उनके पीडीएफ नोट्स आप तक पहुंचाए जा रहे हैं। और आप सभी लोग, जो लोग अभी तक किसी कारणवश बैच से नहीं जुड़ पाए हैं, बैच से जुड़ने के लिए 8756703588 पर ज्वाइन TGT जो या ज्वाइन PGT लिखकर भेजें और बैच से शीघ्र जुड़ने की कोशिश करें। Most most important. Next question, पुरुषों में होने वाली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पुरुषों में होने वाली एक अपसामान्यता जिसमें वृषण के ठीक से परिवर्धन न होने के कारण वे सदैव बांझ होते हैं, क्योंकि उनमें एक अतिरिक्त एक्स क्रोमोसोम जुड़ जाता है। एक अतिरिक्त एक्स क्रोमोसोम जुड़ जाता है जिससे उनकी नंबर्स 47 एक्स एक्स वाई हो जाता है। उम्मीद करता हूं कि जैसे ही आपने 47 नाम सुना होगा, आप सभी लोगों ने आंसर किया कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। इसका सही आंसर हो जाएगा Klinefelter syndrome. Klinefelter syndrome most most important. Next question 22 आपकी स्क्रीन पर, गायनेकोमैस्टिया अवस्था दिख सकती है। Gynaecomastia stage most important, gynaecomastia stage can be observed in, यह अवस्था किसमें दिख सकती है? डाउन सिंड्रोम में, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में, टर्नर सिंड्रोम में या एडवर्ड सिंड्रोम में? और मैं उम्मीद करता हूं आप सभी का आंसर आ रहा होगा क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में। किसमें दोस्तों? क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में। This is the right answer. और आप में से जितने लोगों का आंसर आ रहा है सभी लोगों का आंसर 100% करेक्ट है। जी बिल्कुल करेक्ट, डन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 23, एक सूत्री पौधों में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? और उम्मीद करता हूं ऐसे क्वेश्चन आपसे एग्जाम में कभी भी गलत नहीं होंगे। What is the number of chromosomes in a monosomic plants? Monosomic plant में क्रोमोसोम्स के नंबर कितने हो सकते हैं? तो आप सबका आंसर आ रहा होगा टू एन माइनस वन। आप में से लगभग लोगों का answer two N minus one is the right answer. जी, उम्मीद करता हूं सभी लोगों के यहां तक के आंसर करेक्ट आ रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 आपकी स्क्रीन पर। मंगलोइड स्थिति बनती है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मंगलोइड स्थिति संबंधित होती है, Mongoloid condition is related to, ये कंडीशन किससे रिलेटेड होती है बताने की कोशिश करिएगा। और सही आंसर क्या है? ट्राइसोमी से। किससे रिलेटेड होती है? Trisomy is the right answer. उम्मीद करता हूं कि यहां तक की चीजें आप सभी लोगों की बेहतरीन तरीके से क्लियर। जी, लगभग सभी लोगों का सही आंसर आ रहा है, लगभग सभी लोगों का सही आंसर आ रहा है, लगभग सभी लोगों का सही आंसर आ रहा है। ट्राइसोमी किससे दोस्तों? ट्राइसोमी से शुरू होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, एल्बिनिज्म किसकी अनुपस्थिति के, अनुपस्थिति के कारण होता है? आसान सा क्वेश्चन है और इसका आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में देंगे। एल्बिनिज्म किसकी अनुपस्थिति के कारण होता है, इसका आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में देंगे। और इस क्लास के माध्यम से आपको रिवीजन करने में कितना बेहतरीन लगा और कितने क्वेश्चन आपसे हैंडल हो जा रहे थे, क्या आपको रिवीजन के बाद इसको बेहतरीन तरीके से अटेम्प्ट करने में काफी बेहतर लग रहा है और इसी तरीके से हम लोगों की चीजें चलती रहेंगी तो हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग अपने पूरे सिलेबस को मंडे टू फ्राइडे पढ़ेंगे और उसके साथ-साथ आप अपने पूरे कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे और अपनी चीजों को बेहतर बनाएंगे। हम ऐसी उम्मीद करते हैं कि ये सिलसिला आपका ऐसे ही चलता रहेगा, जिस तरीके से आप 4 घंटे की क्लासेस करेंगे और सैटरडे को मॉर्निंग में रिवीजन का कार्य और संडे को शाम को रिवीजन का कार्य। अब उसके बाद आपका शुरू होता है आगे का कार्यक्रम। और जो लोग क्लासेस में आज तक शाम तक जुड़े हैं वो सभी लोग कोशिश करें कि अपनी जो प्रोटोजोआ की क्लास है, जो आपकी प्लांट फिजियोलॉजी है, लोअर बॉटनी है, genetics है, उन्हें आप फास्ट तरीके से कवर करें और अपनी चीजों को बेहतर बनाएं। आज के लिए इतना, मिलते हैं आपसे सुबह 9:30 बजे आपकी क्लास में। Thank you to all of you, good night, शुभ रात्रि, जय हिंद।